हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज के इस वीडियो में हम ख़त्म करेंगे क्या, पॉलीमर्स को, और अच्छे से रिवाइज करके देखेंगे कि किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, कहाँ से पूछे जाते हैं और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कैसे स्कोर किया जाए। अपार्ट फ्रॉम एग्जामिनेशन, पहले एग्जाम की बात तो छोड़ो, अगर ये चैप्टर की बात मैं करूँ ना पॉलीमर, तो ये हमारी डेली लाइफ में भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। यार मैंने देखो घड़ी पहन रखी है, ठीक है, इसका जो ये ऊपर का पट्टा लगा हुआ है ये भी किसी न किसी पॉलीमर से बना हुआ है। मैंने कपड़े पहन रखे हैं, दे आर पॉलीमर्स, है ना। इवन इस लैपटॉप में या ये सिस्टम में जो मटेरियल लगा हुआ है, ये मटेरियल भी कोई ना कोई पॉलीमर है। Okay, so polymers are very useful, है ना। आप इवन सुबह उठते हो, आप ब्रश करते हो, जो ब्रश कर रहे हो, ब्रश भी किसी पॉलीमर से बना हुआ है। आप रात में सोते टाइम जिस बेड पे सोने जा रहे हो, है ना, उसका जो फैब्रिक है वो भी एक तरीके का क्या है, पॉलीमर है। So it is very important in our daily life, पहली चीज़। दूसरी, अगर मैं एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस चैप्टर की बात करूँ तो पिछले कुछ सालों में अगर आप ध्यान देंगे तो जितने भी क्वेश्चन पॉलीमर से हो गया, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ से हो गया, बायोमोलिक्यूल से हो गया, ये सब स्ट्रेट फ्रॉम एनसीईआरटी पूछे जाते हैं। तो ये चैप्टर अच्छे से कवर ले, कर लिए ना तुम, तो तुम्हारा कुछ क्वेश्चन क्या हो जाएंगे, सेव हो जाएंगे कि भाई अब तो एग्जाम में ये क्वेश्चन तो हमारा सही होगा ही होगा। और दूसरी चीज़, इसमें बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन वगैरह करनी नहीं होती एग्जाम में, आता है तो आता है, दो सेकंड में आंसर तुम करके चले आओगे। सो दो सेकंड में आंसर कर लिए तो तुम्हारे पास अच्छा खासा टाइम बच जाएगा दूसरे सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को करने का। और एग्जाम में तीन घंटे में अगर तुमने मैनेज कर लिया बढ़िया से ना टाइम और एक्यूरेसी, तो अच्छी रैंक आने से कोई नहीं रोक सकता। सो, उस अच्छी रैंक आने के क्रम में ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस चैप्टर को समझना। Okay, so let us start. अब पॉलीमर, अगर मैं तुमसे पूछूं कि अच्छा पॉलीमर क्या होता है, स्क्रीन सब लोग देख पा रहे होगे, मैंने यहाँ पे पॉलीमर के साथ साथ एक और टर्म लिखा हुआ मैक्रोमोलिक्यूल। वो मैं इसीलिए लिख के आया हूँ ताकि आप लोगों का कन्फ्यूजन दूर कर सकूँ, है ना, कि मैक्रोमोलिक्यूल सब लोग बोल देते हैं कि यार पॉलीमर मैक्रोमोलिक्यूल है, हाँ सही है, लेकिन मैक्रोमोलिक्यूल होता क्या है पहले तो ये जानो, पॉलीमर होता क्या है पहले ये जानो, ठीक है। पॉलीमर एक बहुत बड़ा कंपाउंड है, है ना। Polymer is very large molecule having high molecular mass, और हाई मॉलिक्यूलर मास आप देख सकते हो किस रेंज में लाई कर रहा है, ten to the power three से ten to the power seven units के बीच में है, मतलब दिस इज वेरी लार्ज, है ना।
बट मैक्रोमोलिक्यूल क्या है? अभी बच्चे को देखो क्वेश्चन, तुम ही लोग जैसा कोई बच्चा है, है ना, वो पूछ रहा है कि सर अच्छा तो मैक्रोमोलिक्यूल क्या है फिर? तो देखो मैक्रोमोलिक्यूल जो होता है, मैक्रोमोलिक्यूल एक बड़े मॉलिक्यूल को हम बोलेंगे। कोई भी जो बड़ा मॉलिक्यूल होगा, बड़े मॉलिक्यूल का मतलब क्या हुआ, जिसमें number of constituent atoms, number of constituent particles क्या हो, बहुत ज़्यादा हो, उसको हम मैक्रोमोलिक्यूल कहेंगे। ओके, इज इट क्लियर? नाम से ही क्लियर है यार। मैक्रो जानते हो ना सब लोग, मैक्रो का मतलब क्या होता है? मैक्रो और माइक्रो दो वर्ड होते हैं। माइक्रो किसके लिए यूज किया जाता है? फॉर वेरी स्मॉल, है ना। और मैक्रो किसके लिए यूज किया जाता है? मैक्रो यूज किया जाता है फॉर वेरी लार्ज। जब कोई चीज बहुत बड़ी हो तो उसको हम मैक्रो बोलते हैं, और बहुत छोटी हो तो उसको माइक्रो बोलते हैं। तो obviously when the molecule having large number of molecules, a larger structure, तो उसको मैक्रो मॉलिक्यूल कहोगे, बहुत छोटा मॉलिक्यूल है तो उसको माइक्रो मॉलिक्यूल कहोगे। Is it clear? Now how macro molecule and polymers are related with each other. तो देखो फॉर एग्जाम्पल, तुम जिस कमरे में बैठे हुए हो उस कमरे को अगर देखो तो वो कमरा बना कैसे होगा? ऑब्वियसली ईंटों को जोड़ के बना हुआ होगा। ईंट, एक ईंट के ऊपर दूसरी ईंट, तीसरी ईंट, तो एन नंबर ऑफ ईंट्स, ब्रिक्स को जोड़ करके आप एक क्या बनाते हो, दीवार बनाते हो। ओके, उसी तरीके से पॉलीमर, नाम से क्लियर है, पॉली का मतलब क्या होता है, बहुत सारे, है ना, मर्स का मतलब क्या होता है, यूनिट्स। तो बहुत सारी सिमिलर यूनिट्स को ऐड कर करके, ऐड कर करके एक जो बड़ा स्ट्रक्चर बनता है उसको हम पॉलीमर कहते हैं। ओके, और जो स्मॉलर स्ट्रक्चर रिपीट होता है, जो सिंपलेस्ट रिपीटिंग यूनिट होती है किसी भी पॉलीमर की, उसको हम क्या कहते हैं, मोनोमर कहते हैं। सो आई होप आप लोग क्लियर होंगे कि पॉलीमर क्या है, मोनोमर क्या है। Okay, now again come to macromolecule. तो सर पॉलीमर तो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स को जोड़ जोड़कर बना हुआ है, बहुत सारे छोटे छोटे सिंपल यूनिट्स को जोड़कर बना हुआ है। क्या हम पॉलीमर को मैक्रोमोलिक्यूल कहेंगे? ऑब्वियसली हम कहेंगे, क्योंकि मैक्रोमोलिक्यूल की डेफिनेशन ही यही थी ना कि यार लार्जर नंबर ऑफ पार्टिकल्स, है ना, मोर कंस्टिट्यूएंट्स, मोर एटम्स, तो वो आपका पॉलीमर क्या हो गया, एक मैक्रोमोलिक्यूल है। बट सपोज करो अगर हम ये कहें कि all the macromolecules are polymers, क्या ये बात सही होगी? Let us see. एक छोटा सा कंपाउंड में एक छोटा सा एग्जांपल आपके सामने रखता हूं। क्लोरोफिल, नाम सुने ही होगे, क्लोरोफिल कहाँ यूज होता है? पेड़ पौधे यूज करते हैं ना टू प्रिपेयर देयर फूड। तो क्लोरोफिल का अगर मैं केमिकल फॉर्मूला देखूं तो this is the chemical formula of chlorophyll. देख सकते हो कितना बड़ा, C fifty five, H seventy two, मतलब बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूएंट एटम्स हैं इस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के अंदर। सो, ये एक मॉलिक्यूल है जो मैक्रो मॉलिक्यूल कहा जाएगा।
बट क्या ये पॉलीमर है? तो आंसर इज नो, क्योंकि पॉलीमर की डेफिनेशन है रिपीटिंग यूनिट्स होनी चाहिए, वहां पे मोनोमर्स होने चाहिए, एक से ज्यादा पार्टिकल्स होने चाहिए, तब हम उसको पॉलीमर कहेंगे, अन्यथा हम उसको पॉलीमर नहीं कहेंगे। सो ये एक मैक्रोमोलिक्यूल है बट पॉलीमर नहीं है। बट जितने भी पॉलीमर होंगे वो क्या होंगे, मैक्रोमोलिक्यूल होंगे। तो क्या कहा जाता है, all the polymers are, all the polymers are macromolecules, macromolecules, but all macromolecules are, all macromolecules are, दिख रहा है सबको, all macromolecules are not polymer. ये शायद मैंने लिखा भी था, ओके, फिर से लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। तो ये कंफ्यूजन किसी को नहीं होना चाहिए कि पॉलीमर और मैक्रोमोलिक्यूल सेम होते हैं या अलग-अलग होते हैं, कहाँ सेम होंगे कहाँ अलग-अलग होंगे, ये मैंने आप लोगों को बता दिया। अब जो हमारा अगला टॉपिक होगा, सो आई होप इस स्लाइड के बारे में सब लोग क्लियर हो गए होंगे कि पॉलीमर क्या है और मोनोमर क्या है। Now come to the next point. हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो है वो ये है कि सर मोनोमर से पॉलीमर बना, so obviously it should have taken some path, it should have followed some mechanism, some order, है ना, सम प्रोसेस। सो वो जो प्रोसेस होता है, जिस प्रोसेस में आप मोनोमर को एक पॉलीमर में कन्वर्ट करते हो, दैट इज नोन एज क्या चीज, that is known as polymerization. So it is very clear, polymerization नाम से ही क्लियर है कि the process of conversion of monomers into polymer is known as polymerization. For example आप ये दो एग्जाम्पल यहाँ देख सकते हो। दोनों एग्जाम्पल में मैंने पहला एग्जाम्पल लिया हुआ है, ये क्या है मोनोमर आपका, इथीन है। एक इथीन का मॉलिक्यूल ले लिया और इथीन का जब आप पॉलीमराइजेशन कराओगे so you will be getting this particular part, इसको हम कहते हैं पॉलीथीन, सिंपल। उसी तरीके से आप ये मोनोमेरिक यूनिट ले लीजिए एथिलीन ग्लाइकॉल की, आप इसका पॉलीमराइजेशन कराइए, इसका पॉलीमराइजेशन कराएंगे आपको पॉली एथिलीन ग्लाइकॉल मिलेगा। सो दीज आर क्या चीज, दीज आर पॉलीमर्स। ओके, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा कि पॉलीमराइजेशन तो क्लियर हो गया सर, लेकिन स्क्रीन पे कुछ चीज़ हम लोगों को दिखाई दे रही है जहां हमको कंफ्यूजन हो रहा है कि ये मोनोमर तो समझ आ गया, पॉलीमर भी समझ आ गया, ये सब क्या लिखा हुआ है। सो वेरी वेरी सिंपल यार, कि मोनोमर का मतलब हो गया सिंगल यूनिट, दो को जोड़ के बना दिए डाइमर, तीन को जोड़ के बना दिए ट्राइमर, बहुत सारे को जोड़ के एक लार्ज स्ट्रक्चर बना दिया, that is polymer. But again तुम्हारा क्वेश्चन होगा कि सर अच्छा ये ओलिगोमर क्या लिखा हुआ है। सो ओलिगोमर पॉलीमर से थोड़ा सा नीचे की चीज़ है।
मतलब ये कोई एक ऐसा स्ट्रक्चर होगा जिसमें नंबर ऑफ रिपीटिंग यूनिट्स होंगी लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं होंगी जितनी एक पॉलीमर में होती है, तब उसको हम क्या कहते हैं, ओलिगोमर कहते हैं। So I hope everyone is clear up to this point कि पॉलीमराइजेशन क्या होता है। सो अप टू नाउ हम लोग क्लियर हैं कि पॉलीमर क्या है, मोनोमर क्या है, पॉलीमराइजेशन क्या है और मैक्रोमोलिक्यूल क्या होता है और how macromolecule is related to क्या चीज़, polymers. Okay, now come to the next part. Next part आता है जो वो इस बारे में है कि पॉलीमर बहुत सारे हैं हमारे आसपास। सो ऑब्वियसली इनकी बढ़िया स्टडी करने के लिए क्या जरूरी है, कैटेगराइजेशन जरूरी है कि नहीं, क्लासिफिकेशन जरूरी है कि नहीं। जैसे आप एलिमेंट्स का क्लासिफिकेशन करते हो, क्या जरूरत थी पीरियोडिक टेबल बनाने की, सो that आप उन एलिमेंट्स की स्टडी क्या कर सको, कन्वीनियंटली कर सको। तो उसी तरीके से जब हमारे आसपास बहुत सारे पॉलीमर्स हैं, सो उन पॉलीमर्स के कैटेगराइजेशन भी ज़रूरी है और वो भी किया जाता है। So our next topic will be the classification of polymers. ठीक है, how do we classify different polymers. So अगर क्लासिफिकेशन की बात की जाए तो आप ये बताइए, किसी भी चीज़ का क्लासिफिकेशन करने के लिए रिक्वायरमेंट क्या होती है। जैसे स्कूल है, स्कूल में बच्चे पढ़ने जाते हैं, लेकिन उनको आप क्या कर देते हो कि ये इलेवेंथ क्लास का बच्चा है, ये ट्वेल्थ क्लास का बच्चा है, ये टेंथ क्लास का बच्चा है। ये किसके बेसिस पे किया गया? उनकी क्लास के बेसिस पे, उनकी लेवल ऑफ स्टडी के बेसिस पे उनको क्लासीफाई कर दिया गया। अब क्लास में ही अगर मुझको फिर से फर्दर क्लासिफिकेशन करना हो तो मैं कैसे करूँगा कि भाई ये लड़का, ये लड़कों का ग्रुप है, ये लड़कियों का ग्रुप है। So this was the classification on the basis of gender. Okay, अब मुझे फर्दर क्लासिफिकेशन करना हो कि कोई बच्चा है वो 90% से ज़्यादा लाता है, कोई बच्चा है जो 70 से 90 के बीच में लाता है, कोई है जो 70 से भी कम पा रहा है। So this was the classification on the basis of marks obtained by them. So हर एक क्लासिफिकेशन का कोई ना कोई क्या होता है, क्राइटेरिया होता है। और उसी तरीके से हम लोग जब पॉलीमर्स को क्लासीफाई करने जाते हैं, so we have certain criteria. जैसे कि आप अगर क्लासिफिकेशन करना चाहें तो एक तो है आप किस बेसिस पे कर सकते हैं, उनके सोर्स के बेसिस पे कर सकते हैं। सोर्स के बेसिस पे मतलब क्या हुआ कि जो पॉलीमर यूज़ किया जा रहा है वो पॉलीमर कहाँ से प्राप्त किया गया, कहाँ से लिया गया। जैसे जूट हो गया, किससे लिया जाता है, नेचुरल रिसोर्स से लिया जाता है। कॉटन आप यूज़ करते हो, कॉटन की शर्ट यूज़ करते हो, कॉटन कहाँ से, कॉटन का एक पेड़ आता है उससे लिया जाता है, तो नेचुरल सोर्स हो गया। ठीक है, उसी तरीके से आप अगर बात करो पीवीसी की, पॉलीथीन की, तो इनको लैब में क्या किया जा रहा है, सिंथेसाइज किया जा रहा है। So this is not natural, this is man made. So अगर मैं सोर्स के बेसिस पे क्लासीफाई करना चाहूँ तो बहुत सारे पॉलीमर्स हो सकते हैं। उसी तरीके से मैं उनको उनके स्ट्रक्चर के बेसिस पे क्लासीफाई कर सकता हूँ कि इसका क्या स्ट्रक्चर है क्या नहीं है। उनके बीच के इंटरमोलिकुलर फोर्सेस के बेसिस पे मैं उनको क्लासीफाई कर सकता हूँ। मैं उनको उनके मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन के बेसिस पे क्लासीफाई कर सकता हूँ। मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन का मतलब कि जब मोनोमर पॉलीमर में कन्वर्ट हो रहा है तो obviously that must be following some mechanism, है ना। कोई एक प्रोसेस को फॉलो कर रहा होगा, कोई एडिशन के थ्रू जा रहा होगा, कोई कंडेंसेशन के थ्रू जा रहा होगा। सो उसके बेसिस पे भी क्लासीफाई किया जा सकता है। सो हमको इस चैप्टर में ये चार क्लासिफिकेशन पढ़ने हैं पॉलीमर्स के। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला तो हम शुरू करेंगे किससे बेसिस पे, on the basis of sources. So let us see, अगर आप सोर्स के बेसिस पे देखिए तो जो पॉलीमर्स हैं they are basically of three types. और वो थ्री टाइप्स कौन कौन से हैं सामने लिखा हुआ है। सबसे पहला तो क्या लिखा हुआ है, नेचुरल लिखा हुआ है। दूसरा क्या लिखा हुआ है, सेमी सिंथेटिक लिखा हुआ है। तीसरा क्या लिखा हुआ है, आर्टिफिशियल लिखा हुआ है। नाम से ही बहुत कुछ क्लियर है। नेचुरल पॉलीमर का मतलब क्या होगा कि वो पॉलीमर जिसको नेचुरल सोर्स से पाया गया। एग्जाम्पल आपके सामने लिखे हुए हैं, प्रोटीन, सेलुलोज, वूल, है ना, ये सारी चीज़ें क्या है, नेचुरल पॉलीमर्स हैं। दूसरा क्या है, आर्टिफिशियल या सिंथेटिक। इसी को मैन मेड भी कहा जाता है। क्यों मैन मेड कहा जाता है? क्योंकि इसको कौन बनाया, हम ही लोग तो लैब में जाके बनाए, तब जाके ये पॉलीमर का फॉर्मेशन हुआ। So this is man made polymer. और तीसरा क्या होता है, semi synthetic polymer. Okay, semi synthetic polymer का मतलब ये हुआ कि नेचुरल सोर्स से हम पाए कोई पॉलीमर, लेकिन उसकी प्रॉपर्टी, मैकेनिकल प्रॉपर्टी उतनी अच्छी नहीं थी, ठीक है। अब उसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टी को इन्हांस करने के लिए हमने उसमें कुछ केमिकल डाल दिया कि जिससे उसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टी या और भी जो डिजायर्ड प्रॉपर्टीज थी उनमें इन्हांसमेंट आ गया, वो अच्छी हो गई। और तो उस तरीके के पॉलीमर्स को क्या कहा जाएगा, they will be known as semi synthetic, क्योंकि आपने केमिकल भी यूज़ किया, आपने नेचुरल रिसोर्स को भी यूज़ किया है उसको बढ़िया बनाने के लिए। सो आई होप ये तीनों पार्ट तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे सबके कि on the basis of source की अगर हम बात करें तो ज़्यादा मगजमारी नहीं करनी है। ये तीन होते हैं, नेचुरल पॉलीमर, सेमी सिंथेटिक और सिंथेटिक पॉलीमर। ओके, अब इसमें देखो सवाल कैसे पूछा जाता है, ऐसे ये सारे एग्जाम्पल्स दे देगा, है ना। एग्जाम्पल दे दिया, सपोज करो चार एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, ऑप्शंस दे दिया और बोलेगा कि which of the following is not a natural polymer, which of the following is not a semi synthetic polymer, या which of the following. So बहुत सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। So I hope everyone is clear up to this point.
अब जो हमारा नेक्स्ट है ये है किसी भी पॉलीमर का classification on the basis of their structure. Structure किस तरीके का है, पॉलीमर में मोनोमर्स ने किस तरीके का पैटर्न फॉलो किया है, किस तरीके के स्ट्रक्चर को वो बना रहे हैं, उसके बेसिस पे ये क्लासिफिकेशन होता है। So the very first classification on the basis of structure is linear polymer. सबसे पहला क्या होता है, लीनियर पॉलीमर होता है। अब ये लीनियर पॉलीमर का मतलब क्या हुआ है ना, लीनियर पॉलीमर होने से या किसी भी चीज में अगर लीनियर पॉलीमराइजेशन हुआ है तो उसकी प्रॉपर्टी किस तरीके की होगी, क्या मतलब प्रोज होंगे, क्या अच्छा होगा उसके साथ, लेट अस सी, है ना। तो सपोज करो ये एक मोनोमेरिक यूनिट है और ये मोनोमेरिक यूनिट एक दूसरे के साथ पॉलीमराइजेशन के दौरान जब जुड़ रही है तो इनके जुड़ने का जो फैशन है वो कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर को जनरेट कर रहा है। मतलब एक सेम लाइन में ये क्या होते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, तो एक पॉलीमेरिक यूनिट बनती जा रही है। सो, इस तरीके के जितने भी पॉलीमर्स बने जिनमें एक लीनियर फैशन में एडिशन हुआ है किनका, मोनोमर्स का, उनको हम कहेंगे क्या, लीनियर पॉलीमर्स। सो अब देखो लीनियर पॉलीमर्स क्या है, इट इज वेरी क्लियर, नाम से भी क्लियर था, बट इनको एक नाम और दिया जाता है। इनकी एक खास बात होती है कि ये जितने पॉलीमर होते हैं they are high density polythenes. In, in polymers की डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो डेंसिटी ज़्यादा क्यों होती है, अब तुम खुद देखो डेंसिटी का मतलब क्या है। डेंसिटी का मतलब होता है ना कि किसी एक गिवन वॉल्यूम में नंबर ऑफ पार्टिकल्स ज़्यादा आ जाए, है ना, मास ज़्यादा हो जाए, मास पर यूनिट वॉल्यूम को ही तो डेंसिटी कहा जाता है। तो ये सपोज करो ये एक लीनियर स्ट्रक्चर है। सो लीनियर स्ट्रक्चर लीनियर स्ट्रक्चर के साथ बहुत अच्छे से ओवरलैपिंग कर सकता है, एक बहुत अच्छी क्या कर सकता है, पैकिंग कर सकता है, अच्छी क्लोज पैकिंग हो सकती है। सो जब अच्छी क्लोज पैकिंग होगी तो वॉल्यूम ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, ऑक्यूपाइड रहेगा। और वॉल्यूम जब ज़्यादा से ज़्यादा किसी पार्टिकल से ऑक्यूपाइड है तो obviously their density will be what, their density will be higher. So that is why जो लीनियर पॉलीमर्स होते हैं they are also known as high density polythenes. Okay, so इस पे भी सवाल कैसे बन सकता है कि what is the characteristic feature of linear polymers. So characteristic feature पहला तो क्या हो गया कि भाई वो एक सेम लाइन में ही सेम लीनियर फैशन में ऐड होते हैं एक दूसरे के साथ। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होगी कि इनकी डेंसिटी क्या होती है, हाई होती है। और डेंसिटी हाई क्यों होती है, you must be clear. Okay, now come to the next point. Next point क्या हो जाएगा, दूसरा क्लासिफिकेशन क्या हो जाएगा, जब एक लीनियर है तो दूसरा क्या है, ब्रांच भी हो सकता है। अब ब्रांचिंग का क्या मतलब हुआ, ऑब्वियसली नाम से फिर से क्लियर है कि अगर आपके जो मोनोमर यूनिट्स हैं, मोनोमर यूनिट्स एक दूसरे के साथ जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, और उनमें कहीं पे क्या हो जाए, ब्रांचिंग भी होती रहे मोनोमर की, मोनोमर बीच में ब्रांच के फॉर्म में भी ऐड हो रहा है, तब उस तरीके के पॉलीमर्स को हम क्या कहेंगे, ब्रांच्ड पॉलीमर कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखो ये वाला पैटर्न अगर फॉलो होता, लीनियर पॉलीमर था, ओके, अब इसी में कहीं बीच में क्या हो गया, ब्रांचिंग हो गई, ब्रांचिंग हो गई बीच में। सो ये पॉलीमर्स किस कैटेगरी में रखे जाएंगे? ब्रांच्ड पॉलीमर्स में रखे जाएंगे। तो ये तो एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर हो गया इनका। नेक्स्ट, इसका एक खास बात और होगा क्या, जैसे वो हाई डेंसिटी था, ये कैसे हो जाएंगे यार? लो डेंसिटी पॉलीथीन हो जाएंगे। Reason is same, reason same क्यों है? देखो जैसे वो लीनियर था, ये दूसरा वाला भी लीनियर था, तो जो पॉलीमर डिफरेंट पॉलीमरिक यूनिट्स हैं उनकी पैकिंग क्या हो रही थी, बहुत क्लोज हो रही थी, एक दूसरे के साथ अच्छे से वो ओवरलैप कर जा रहे थे, ज़्यादा से ज़्यादा वॉल्यूम को क्या कर रहे थे, कवर कर रहे थे। लेकिन अगर इनमें ब्रांचिंग है, सपोज करो this is branch, this one is branch, तो ये ब्रांच क्या करेगा, इनकी क्लोज पैकिंग को क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। मतलब ब्रांचिंग होने से जो पैकिंग एफिशिएंसी है पॉलीमेरिक यूनिट्स की वो उतनी अच्छी नहीं होगी जितनी लीनियर में होती थी। तो जब लीनियर में एफिशिएंसी अच्छी थी और ब्रांच में एफिशिएंसी अच्छी नहीं है, तो मास पर यूनिट वॉल्यूम क्या होगा, that will get decreased. अरे if mass per unit length, mass per unit volume is getting decrease, मतलब क्या हुआ, their density will be lowered. So that is why they are also known as low density polythenes. I hope कैसा क्वेश्चन बन सकता है, जैसा मैंने पिछली बार बताया लीनियर, लीनियर के केस में, उसी तरीके के क्वेश्चन आपसे ब्रांच में भी पूछे जा सकते हैं। So I hope everyone is clear up to this point. Structure के बेसिस पे एक और क्लासिफिकेशन होता है, और इस क्लासिफिकेशन को हम बोलते हैं क्या चीज, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर्स। अब ये क्रॉस लिंकिंग और ब्रांचिंग में फर्क होता है। ब्रांच्ड ये तब है जब ये वाला देखो, ये दो डिफरेंट यूनिट्स हैं, इसमें अपनी ब्रांचिंग है, ये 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 ब्रांचिंग है, इधर ब्रांचिंग है, इधर ब्रांचिंग है, इधर ब्रांचिंग है। सो ये अभी क्या है, ब्रांच्ड पॉलीमर्स है। मतलब एक जो पॉलीमेरिक यूनिट है वो दूसरी पॉलीमेरिक यूनिट से जुड़ी नहीं हुई है, ठीक है, they are not attached with each other. Cross linking में क्या होता है, ये जो डिफरेंट लाइंस जा रही हैं, इनका जो पॉलीमेरिक यूनिट्स जा रही हैं, ये different polymeric units covalent bonds के थ्रू एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। तो जब ये जुड़ी हुई होंगी एक दूसरे से, डिफरेंट पॉलीमेरिक यूनिट्स एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, बीच बीच में क्रॉस लिंकिंग हुई है, तो ये क्रॉस लिंकिंग होने से क्या होगा, इनके बीच का जो बॉन्ड है, इनके बीच का जो अट्रैक्शन है वो बहुत स्ट्रांगर होगा, बहुत अच्छे तगड़े तरीके से एक तरीके से जुड़े हुए होंगे ये लोग। इस वजह से, क्रॉस लिंकिंग की वजह से जितने भी क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर होंगे उनके अंदर एक खास बात क्या होगी, they will be rigid, they will be brittle. So ये इनका एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है किसका, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर्स का, कि they are hard, they are brittle, they are solid. ये, ये इनका नेचर होता है। और इनके नेचर के पीछे की रिस्पॉन्सिबल कौन सी चीज़ है, क्रॉस लिंकिंग। ये सब क्यों होता है, क्रॉस लिंकिंग की वजह से होता है।
ओके, अब क्रॉस लिंकिंग कब पॉसिबल होगी? ऐसे तो है नहीं कि एक कार्बन की चेंज आ रही है, दूसरी कार्बन की चेंज आ रही है, कार्बन अब कार्बन के साथ क्रॉस लिंकिंग कर लेगा, not, this is not possible. ऐसा तब होता है जब आपका जो मोनोमेरिक यूनिट है उसमें दो या तीन फंक्शनल ग्रुप एटलीस्ट हों। जब दो या तीन फंक्शनल ग्रुप एटलीस्ट होंगे तब वो क्रॉस लिंकिंग का चांस क्या होता है, ज़्यादा बनता है। ठीक है, अब ये पर्टिकुलर जो टाइप है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो कितनी बार पूछा गया है। अब लेकिन ऐसा नहीं है कि एक ही क्वेश्चन पूछता है, क्वेश्चन को चेंज कर करके पूछता है। जैसे bakelite is an example of, चार ऑप्शन दे देगा तुमको, क्या चुनना वहां से, cross link polymer, which of the following is a cross linked polymer, option दे देगा, वहां से चुनना है। ठीक है, cross link polymers are brittle in nature, this is because of, so this is because of what, this is because of cross linking. चार रीजन दिया रहेगा कुछ भी, तुमको क्या पिक करना है, क्रॉस लिंकिंग पिक करना है। ठीक है, तो लैंग्वेज चेंज करके कई बार ये पूछ सकता है, आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। सो आई होप यहां तक सब लोग क्लियर हो गए होंगे कि classification on the basis of structure क्या होता है। अब अगला क्लासिफिकेशन जो हम पढ़ेंगे, जैसे अभी तक तो हमने सारा कुछ देख लिया कि स्ट्रक्चर के बेसिस पे किस तरीके से क्लासीफाई करना है। अगला जो क्लासिफिकेशन है वो है इनके इंटरमोलिकुलर फोर्सेस के बेसिस पे, कि पॉलीमेरिक यूनिट्स के बीच में किस तरीके का इंटरमोलिकुलर फोर्सेस काम कर रहे हैं। तो हम इनको चार पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं। कितने पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं? इंटरमोलिकुलर फोर्स के बेसिस पे क्लासिफिकेशन कितने तरीके का होता है? चार तरीके का होता है। अब ये चार कौन-कौन से हैं? बहुत सिंपल है, इनको आराम से देख लेते हैं हम लोग। सबसे पहली चीज होती है क्या? इलास्टोमर्स। क्या होता है? इलास्टोमर्स। सो अब ये इलास्टोमर क्या होते हैं? देखो, जब आपकी जो पॉलीमेरिक यूनिट्स हैं, पॉलीमेरिक यूनिट्स के बीच में जो इंटरमोलिकुलर फोर्स है वो बहुत वीक हो, और वीक इंटरमोलिकुलर फोर्स कौन सा होता है? आपने फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ा था, कौन सा होता है? Van der Waals force. सो अगर हमारे इन यूनिट्स के बीच में weakest intermolecular force like van der Waals force काम कर रहा हो, तो हम उन पॉलीमर्स को क्या कहते हैं? इलास्टोमर्स कहते हैं। इलास्टोमर का सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है? नेचुरल रबर। दूसरी चीज होती है क्या? फाइबर्स। फाइबर इलास्टोमर का जस्ट अपोजिट है। जस्ट अपोजिट होने का क्या मतलब हुआ कि वहां पे वीकेस्ट फोर्स काम कर रहा होगा, यहां पे स्ट्रॉन्गेस्ट इंटरमोलिकुलर फोर्स काम करता है। और स्ट्रॉन्गेस्ट इंटरमोलिकुलर फोर्स कौन सा होता है? That is hydrogen bonding. So if there is a possibility of hydrogen bonding between the polymeric units of the structure, तो वो किस तरीके के पॉलीमर्स में क्लासिफाई किए जाएंगे on the basis of intermolecular force? Fibres बोला जाता है उनको। अब देखो, फाइबर्स में सबसे पहली चीज़ तो ये कि भाई ये वाला फोर्स काम करेगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग उनके बीच में काम कर रही होगी। दूसरी चीज़ ये कि इनकी टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है, मतलब इनको आसानी से आप तोड़ नहीं सकते, जल्दी नहीं टूटते ये, इनको क्या करना पड़ता है, फोर्स लगाना पड़ता है अच्छा खासा। और ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो इस वजह से इनका जो इस्तेमाल किया जाता है वो कहाँ किया जाता है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में बहुत यूज़ किया जाता है। Okay, so this is fibre. Okay, so आपको दो चीज़ें समझ आ गई, क्या चीज़, इलास्टोमर क्या है और फाइबर क्या है। नेक्स्ट जो होते हैं, मैंने बोला था कि चार होते हैं, ठीक है, तो अगला है हमारा क्या, थर्मोप्लास्टिक, ठीक है। अब थर्मोप्लास्टिक क्या होता है, ठीक है, देखो थर्मोप्लास्टिक का मतलब होता है कि जब एक तो तुमने पढ़ा क्या, फाइबर पढ़ लिया, एक इलास्टोमर पढ़ लिया, अगर इंटरमोलिकुलर फोर्स ना तो इलास्टोमर जितना वीक हो और ना ही फाइबर जितना स्ट्रांग हो, मतलब बीच का इंटरमोलिकुलर फोर्स हो, तो उस कैटेगरी में हम किसको रखते हैं, उस कैटेगरी में हम रखते हैं थर्मोप्लास्टिक को। तो क्या लिखा हुआ है कि they have weak intermolecular force which is intermediate to what, intermediate to fibre and elastomers. अब इनकी एक और खास बात कि जब आप इनको गर्म करते हो ना तो ये मेल्ट कर जाते हैं, ठीक है, सॉफ्ट हो जाते हैं, और, और ये सॉफ्ट जब हो जाते हैं तो इनको आप क्या कर सकते हो, कोई भी शेप दे सकते हो, ठीक है। तो इनकी दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है कि थर्मोप्लास्टिक सॉफ्टन व्हेन हीटेड, और इनको किसी भी शेप में रिमोल्ड किया जा सकता है, for example polythene, polystyrene etcetera. अब इस पे सवाल कैसे पूछा जाता है, देखो जैसे पूछा गया है AIPMT 2014 और 2006 में, बोले विच ऑफ द फॉलोइंग, अभी मैंने जिस तरीके का ट्रेंड बात किया ना तुमसे पिछले कुछ एक टॉपिक्स में, लगभग वैसा ही ट्रेंड यहाँ भी फॉलो होता है। मैं बोला था ना कि इस चैप्टर से क्वेश्चन कुछ भी बाहर से नहीं आता, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड एनसीईआरटी से आता है। मतलब ये भी नहीं कि एनसीईआरटी की एक एक लाइन तुमको बहुत गागर में सागर टाइप का जाके ढूंढना है, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है वहीं से उठाता है ये क्वेश्चंस, ठीक है। जैसे देखो इसमें क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है कि which of the following is an elastomer. अब तुमको पता है, है ना, कि which of the following polymer has the intermolecular force between fibres and ये जो इलास्टोमर मैंने बताया, ठीक है। Which of the following polymer can be remoulded, है ना, which of the following polymer softens on heating, है ना। इस तरीके के मतलब मल्टीपल जितनी पॉसिबिलिटीज बन सकती हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड वाली वो पूछी जाती हैं। सो तीन तो तुमने देख लिया कि on the basis of intermolecular force ये तीन कौन से होते हैं, और लास्ट है क्या, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक है। अब थर्मोसेटिंग प्लास्टिक्स क्या होते हैं, जैसे तुमने अभी इनको गर्म किया तो सॉफ्ट होके ये क्या करते हैं, रिमोल्ड हो गए, लेकिन ये जो होते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक्स होते हैं, इनको रिमोल्ड नहीं किया जा सकता है। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर्स होते हैं, ब्रिटल स्ट्रक्चर्स होते हैं, और एक बार इनको आपने क्या कर दिया, हीट कर दिया तो ये फर्दर इनफ्यूजिबल नहीं होते। जैसे कि बैकेलाइट वगैरह हो गया। कभी तुमने देखा होगा कि किसी के आ, अगर कुकर वगैरह का या किसी पॉट में अगर बैकेलाइट का हैंडल लगा हुआ है और वो जल जाता है तो उसको आप फर्दर रिमोल्ड नहीं कर सकते, फिर से उसको चेंज नहीं कर सकते, उसको गर्म करके फिर से वापस से उसी शेप में नहीं ला सकते। तो ये प्रॉपर्टी होती है किसकी, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की। तो आई होप सब लोग क्लियर होंगे कि ये चारों क्या हैं और इनकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं। जैसे इसमें क्वेश्चन क्या पूछ लेगा कि which of the following polymers has cross linking between them. तो क्रॉस लिंकिंग किसमें है, चारों ऑप्शन दे दें तुम्हें तो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में है। तो ये था, this was classification on the basis of what, on the basis of intermolecular forces between them. हमने क्या क्या देखा, इलास्टोमर्स देख लिया, इलास्टोमर्स होते हैं, फाइबर्स होते हैं, और क्या था, थर्मोप्लास्टिक और thermoplastic and thermosetting plastic, thermosetting plastic. वैसे दिख रहा है सबको? हाँ दिख ही रहा होगा। खैर ये तो मैंने करा दिया पूरा। अब अगला जो टाइप होता है, अगला जो क्लासिफिकेशन है, that is on the basis of mode of polymerization. तो देखे ना कि मतलब मैं बोला था ना तुम लोगों को कि कोई ना कोई क्राइटेरिया पहले सेट किया जाता है और उस क्राइटेरिया के बेसिस पे क्लासिफिकेशन होता है। तो यू हैव सीन कि डिफरेंट क्राइटेरियाज क्या कहते हैं, सोर्स था, स्ट्रक्चर था, और हमने क्या देखा अभी कि इंटरमोलिकुलर फोर्सेस के बेसिस पे कैसे किया जाता है। अब जो अगला है ये है मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन के बेसिस पे। अब मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन का मतलब क्या होता है यार, देखो पॉलीमर क्या है, मोनोमर, मोनोमर, बहुत सारे मोनोमर जुड़ के क्या किए, पॉलीमर बनाए, दैट प्रोसेस वाज पॉलीमराइजेशन। अब वो पॉलीमराइजेशन ऑब्वियसली अगर एक दूसरे के साथ लिंक कर रहे हैं, है ना, मतलब कि बॉन्डिंग इंटरेक्शन हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, तो वो किस तरीके की रिएक्शन के थ्रू हो रहा है उसके बेसिस पे ये क्लासिफिकेशन होता है। तो जनरली ये दो तरीके का होता है, ठीक है। सबसे पहला जो केस है वो क्या है, एडिशन पॉलीमर या चेन ग्रोथ। इसी को क्या बोला जाएगा, एडिशन पॉलीमराइजेशन बोलो या चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन बोलो। तो उस पॉलीमराइजेशन से जो पॉलीमर बनेगा उसको एडिशन पॉलीमर या चेन ग्रोथ पॉलीमर कहेंगे। तो ये है क्या? So basically it is addition, नाम से ही क्लियर है, दो चीजें ऐड कर रहे हो तुम। तो ऐड करने का मतलब क्या हुआ, इसमें से कुछ नहीं हटाओगे, इसमें से भी कुछ नहीं हटाओगे। जितने पार्टिकल्स इसमें थे, जितने पार्टिकल्स दूसरे यूनिट में थे, वो वैसे ही रहेंगे और आके जुड़ जाएंगे, ठीक है। मतलब कोई भी लॉस यहां से या बाहर से कुछ एक्स्ट्रा एडिशन नहीं होगा, ठीक है। So the first point is क्या, the first point is these polymers are obtained upon combination of similar और two different monomers having multiple bonds. So obviously ये चीज क्यों लिखा गया having multiple bond, single bond में क्यों नहीं होगा? भाई आप ये बताइए, अगर ये मान लो कि, अ, C H three single bond C H three है, Okay, C S three single bond C S three है। अब इसमें अगर मैं कुछ ऐड करना चाहूँ तो मुझे एक हाइड्रोजन तो हटाना पड़ेगा, है ना। यहाँ अभी इसमें ऐड होने का चांस नहीं है ना, लेकिन अगर यही मैं C H two double bond C H two लूँ तो मैं ये बॉन्ड तोड़ के, मल्टीपल बॉन्ड को तोड़ के यहाँ पे कोई और ग्रुप को क्या कर सकता हूँ, अटैच कर सकता हूँ। तो अगर किसी को ऐड होना है without having any trouble, without having removal of any particular constituent, तो वो कैसा होना चाहिए? वो तभी हो सकता है जब आपके मोनोमेरिक यूनिट्स में क्या हो, मल्टीपल बॉन्ड्स प्रेजेंट हो। तो इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, यहाँ पे लिखा गया है कि this is combination of monomers having multiple bonds. मतलब मल्-, ये तभी पॉसिबल होगा जब मोनोमर में मल्टीपल बॉन्ड होंगे। अब अगली चीज़ क्या, सिंपल मैंने बताया कि एडिशन होने जा रहा है। एडिशन होने जा रहा है तो कोई लॉस वगैरह नहीं होगा, कोई लॉस नहीं होगा तो किसी भी तरीके का कोई बाई प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो यानी कि जब ये पॉलीमराइजेशन होता है तो किसी भी तरीके का कोई बाई प्रोडक्ट नहीं बनता है इस पॉलीमराइजेशन के अंदर, ठीक है। और अगली चीज़ क्या, तुम सेम तरीके की यूनिट्स ऐड करते जा रहे हो, कुछ लॉस उस करा नहीं रहे हो, तो जो उनका सिंपलेस्ट फॉर्मूला है जिसको तुम इंपीरिकल फॉर्मूला बोलते हो, उसमें किसी तरीके का कोई परिवर्तन नहीं आएगा। सो, इस तरीके के पॉलीमराइजेशन से जितने भी पॉलीमर्स का फॉर्मेशन होता है वो पॉलीमर्स का इंपीरिकल फॉर्मूला अनचेंज्ड रहेगा, ठीक है। सो ये पॉइंट याद रखिएगा। क्वेश्चन अगर पूछा गया तो ऐसे भी पूछा जा सकता है कि in which of the following polymerization the empirical formula remains same. तो कहाँ रिमेन्स सेम? एडिशन पॉलीमर्स में empirical formula remains same. Okay, अब देखो अगली चीज ये कह रहा है कि addition polymers are classified into two categories based on the type of monomers involved. बिल्कुल सही कह रहा है। क्यों ये चीज है? देखो अब दो चीजें ऐड हो रही हैं तो क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है दो चीजों के ऐड होने की? सपोज करो दो चीजें ऐड होने जा रही हैं, ए और बी, इनको ऐड करने जा रहे हैं हम, और ऐड करके कोई मान लो ए बी टाइप का स्ट्रक्चर बनेगा, वो फिर रिपीट होता रह रहा है, बहुत सारी यूनिट्स ए की, बहुत सारी यूनिट बी की रिपीट कर ऐड कर रहे हैं हम। ए और बी अलग-अलग भी तो हो सकते हैं और ए और बी सेम स्ट्रक्चर्स भी तो हो सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ दो ये पॉसिबिलिटीज हैं कि अगर ये जो एडिंग यूनिट्स हैं, ठीक है, मोनोमेरिक यूनिट्स जो हैं, वो केवल और केवल एक तरीके की हों, ठीक है। जैसे पॉलीथीन का एग्जांपल ले लो, पॉलीथीन में क्या होता है, C H two double bond C H two, और इसका पॉलीमराइजेशन करा देते हैं। पॉलीमराइजेशन कराने पे क्या बनता है, C H two single bond C H two N times, this is polythene. तो कौन ऐड हो रहा है? खाली और खाली ये C H two double bond C H two, मतलब इथिलीन ही यहाँ पे मोटो मोनोमेरिक यूनिट है।
बट एक पॉसिबिलिटी ये भी तो हो सकती है कि दोनों अलग अलग हों। सो, इसके बेसिस पे ये दो तरीके का होगा, और वो दो तरीके के कौन-कौन से पॉलीमर्स होते हैं, एक को हम बोलते हैं होमोपॉलीमर, होमोपॉलीमर, और एक को बोलते हैं कोपॉलीमर। ओके, तो ये दो क्या चीजें होंगी, होमोपॉलीमर एंड कोपॉलीमर। होमो नाम से क्लियर है, when the repeating units are identical, and अगर रिपीटिंग यूनिट्स क्या हों, दो या दो से ज़्यादा अलग तरीके की हों, तो उस दो या दो से ज़्यादा जनरली नहीं होता, जनरली दो ही होती हैं, दोनों अगर अलग हों, ठीक है, इन जनरल दो ही होती हैं, तो दोनों अगर अलग अलग हों तो उसको हम क्या बोलेंगे, कोपॉलीमर बोलेंगे। ठीक है, यहाँ देखो लिखा हुआ है कि addition polymers of two types, और क्या क्या बोल दिया, होमोपॉलीमर एंड हेट्रोपॉलीमर या कोपॉलीमर बोलो। ठीक है, यहाँ देखो मैंने एग्जाम्पल अभी दिया था कि अगर सिंगल टाइप ऑफ मोनोमर हो, एक ही तरीके की मोनोमेरिक यूनिट हो, so that will be homopolymer. और अगर रिपीटिंग यूनिट क्या हो, डिफरेंट हो, जैसे यहाँ देखो वन थ्री ब्यूटाडाइन है और स्टायरीन है, ये कंबाइन करके ये स्ट्रक्चर बना रही हैं, ये पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर बना रही हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे, this will be known as a copolymer. तो I hope everyone is very clear कि क्या होता है कोपॉलीमर और क्या होता है homopolymer. Okay, now come to the next slide कि सर ये जो एडिशन हो रहा है इसका अभी तो आपने केवल कैरेक्टरिस्टिक फीचर बताया, मैकेनिज्म आपने नहीं बताया। ठीक है, तो जनरली ये जो एडिशन पॉलीमराइजेशन होता है ये मोस्ट ऑफ द केसेस में फॉलो करता है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को। फ्री रेडिकल मैकेनिज्म कैसे होगा कि यार कोई एक फ्री रेडिकल जनरेट हो जाएगा। आप लोगों को अगर जीओसी के लेक्चर्स याद हों तो याद होगा कि फ्री रेडिकल मैकेनिज्म एक ट्रेंड को ही फॉलो करता है, मतलब हर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में स्टेप्स हमको कॉमन देखने को मिलते हैं। वो क्या-क्या स्टेप होते हैं? पहले तो एक फ्री रेडिकल का इनिशिएशन होता है, फ्री रेडिकल जनरेट होता है, वो फ्री रेडिकल मेन चेन को क्या करता है, इनिशिएट करता है। इनिशिएशन के बाद चेन में फिर प्रोपागेशन होता है और प्रोपागेशन के बाद फिर क्या होता है, टर्मिनेशन होता है। So if I am saying कि यहाँ पर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होगा तो बात वही होगी, वही चार स्टेप होंगे। और ये जनरली कब होगा, मोस्ट एडिशन पॉलीमर्स किसके प्रेजेंस में होता है, रेडिकल इनिशिएटर्स के प्रेजेंस में होता है। ओके, अब देखो chain initiation step, chain initiation step, इसमें क्या होगा, आप कोई भी पेरोक्साइड ले लोगे। अब पेरोक्साइड, पेरोक्साइड सबको पता है ना कि ये वाला बॉन्ड जहां भी होगा, दिस इज पेरोक्सी बॉन्ड, और जो कंपाउंड इस बॉन्ड को कंटेन कर रहा है, कैरी कर रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे, पेरोक्स, पेरोक्साइड बोलेंगे। सो पेरोक्साइड में ये वाला जो बॉन्ड के फिजन का टेंडेंसी होता है, इस बॉन्ड के फिजन का टेंडेंसी, ये जनरली होमोलिसिस के थ्रू ब्रेक डाउन होता है। तो जब इसका होमोलिसिस होगा तो बताओ क्या बनेगा, ये फ्री रेडिकल बनेगा Okay, this free radical will be formed. अब ये क्या देख रहे हो, बेंजोइल फ्री रेडिकल बना है ये, ठीक है, और this is highly unstable. So ये क्या करेगा, ये चाहेगा कि ये जल्दी से स्टेबलाइज हो जाए, तो इस वजह से ये वाला क्या करेगा, इस बॉन्ड को भी होमोलाइज कर देगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगी और तुम्हारा जो ये C six H five phenyl radical बन गया। So this is chain initiation की मतलब एक अच्छा सा फ्री रेडिकल जनरेट हो चुका है जब हमने बेंजोइल पेरोक्साइड, ये free radical, benzoyl peroxide initiator लिया है। अब ये, ठीक है, ये जो फ्री रेडिकल जनरेट हुआ, ये फ्री रेडिकल क्या करेगा, आपका जो मोनोमर है, सपोज करो मैं पॉलीथीन के फॉर्मेशन की बात कर रहा हूं, तो इस मोनोमर को जाके ये क्या करेगा, ऑब्वियसली ये खुद को स्टेबल करने के लिए इसका होमोलिसिस कराएगा, किसका, मोनोमर का। अच्छा, मोनोमर की होमोलिसिस होगी तो होमोलिसिस से ये दो, दोनों कार्बन पे डॉट डॉट आएंगे, तो ये डॉट इस डॉट के साथ क्या कर जाएगा, टर्मिनेट कर जाएगा, तो ये वाला बॉन्ड बन जाएगा और एक बड़ा फ्री रेडिकल जनरेट हो गया। ठीक, अब ये फ्री रेडिकल यही काम सारे मोनोमेरिक यूनिट्स के साथ करेगा। देखो सारे मोनोमेरिक यूनिट्स के साथ, अब जैसे ये जनरेट हो गया तो ये अगले C H two double bond C H two को फिजन कराएगा, फिर आगे कराएगा, तो इस तरीके से ये एक बड़ा पॉलीमेरिक फ्री रेडिकल फॉर्म हो गया। अब हमारे कंटेनर के अंदर इस तरीके के multiple polymeric free radical form हुए होंगे, तो वो फ्री रेडिकल्स जब अल्टीमेटली फॉर्म हो जाते हैं, so in order to get stabilize what will they do, वही जो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में होता है, they will try to get terminated. So when they will be terminating, they will be leading to the formation of this polymeric unit. हमारा जो पॉलीमर बन गया, एडिशन पॉलीमर बन गया। So this was the mechanism जो एडिशन पॉलीमर्स जनरली फॉलो करते हैं। कौन सा mechanism? Free radical mechanism follow करते हैं, इस तरीके से फॉलो करते हैं। सो आई होप ये सबको समझ आ गया होगा कि how this mechanism goes. Okay, now come to the next point कि ये तो हमने बात कर ली एडिशन पॉलीमर्स की और एडिशन पॉलीमराइजेशन की। अगला जो टाइप होता है, मैंने बोला था कि मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन दो तरीके का होता है, एडिशन और दूसरा क्या है, दिस इज कॉन्डेंसेशन पॉलीमर, या इसी को और क्या नाम बोलते हैं, स्टेप ग्रोथ पॉलीमर। ठीक है, सो कंडेंसेशन पॉलीमर या स्टेप ग्रोथ पॉलीमर एक ही चीज है, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन या स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन एक ही चीज है। ओके, तो देखो इसमें होगा क्या, कंडेंसेशन जब भी होता है सो क्या होता है वहां पर, जब भी आपने कोई भी कंडेंसेशन रिएक्शन देखी हो, आप ये चैप्टर पढ़ रहे हो तो ऑब्वियसली आप कार्बोक्सिलिक और सारा कुछ पढ़ के आए हुए हो, तो आपने देखा होगा जहां भी कंडेंसेशन हुआ होगा वाटर मॉलिक्यूल निकलेगा, अमोनिया निकलेगा, मतलब कि दो पार्टिकल्स के मिलने से, दो पार्टिकल्स बोल रहा हूं, दो मॉलिक्यूल्स के मिलने से दोनों जुड़ जाएं और इनके जुड़ने के पश्चात यहां से एक बाई प्रोडक्ट निकले, उस तरीके की रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन रिएक्शंस बोलते हैं। सो, इसमें हमेशा क्या होगा, कंडेंसेशन होगा। अब ये कंडेंसेशन होने के लिए ज़रूरी क्या है? सबसे पहली चीज़ तो ज़रूरी ये है कि इन ये पॉलीमर तभी बन पाएंगे, कंडेंसेशन तभी होगा जब आपकी मोनोमेरिक यूनिट में क्या हो, दो या दो से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप्स का क्या हो, कॉम्बिनेशन हो, ठीक है। सो कॉम्बिनेशन होने से कंडेंसेशन होगा। कंडेंसेशन कॉम्बिनेशन मतलब कि जब उनका रिएक्शन हो, ठीक है, मतलब कॉम्बिनेशन का मतलब यहां मेरा कहने का ये नहीं सेंस है कि ये दोनों जुड़ जा रहे हैं, जुड़ नहीं रहे, जब ये रिएक्ट करने आ रहे हैं तो जब ये रिएक्ट करेंगे so after reaction they will be giving some by product and that by product can be any molecule. यार वाटर भी हो सकता है, बहुत लोग, बहुत बच्चों को मैं देखता हूँ कंडेंसेशन का मतलब उनको यही पता होता है कि सर वाटर निकलता है, खाली वाटर नहीं होता है, है ना, कोई भी एक मॉलिक्यूल दोनों के मिलने से अगर निकल रहा है तो दैट इज कंडेंसेशन। अमोनिया भी हो सकता है, अल्कोहल भी हो सकता है, ठीक है। सो एलिमिनेशन एक तरीके का हो रहा है वहां पर, मतलब ये मॉलिक्यूल वहां से निकल रहा है। Okay, condensation polymers are formed by step growth polymerization. इसी को, यही यही मैकेनिज्म को हम क्या बोलते हैं, स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन बोलते हैं। फॉर एग्जांपल जितने भी तुम पॉलीएस्टर ले लो, है ना, नाइलॉन्स ले लो, ये they they all are example of what, they all are example of condensation polymerization. Okay, so these are the characteristic property of की कंडेंसेशन पॉलीमर क्या होता है, कैसे बनता है। ओके, अभी हम और बातें करेंगे इसके बारे में। अब देखो, ये जो मैं पीछे बता के आया तुम लोगों को, सेम चीज़ है कि कोपॉलीमराइजेशन, एनसीईआरटी हाईलाइट्स में दिया हुआ है कोपॉलीमराइजेशन क्या होता है। सो, आप समझ सकते हैं एनसीईआरटी हाईलाइट है तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है। और मैंने आपको बताया था कि कोपॉलीमराइजेशन क्या होता है, जब दो डिफरेंट मोनोमेरिक यूनिट्स कंबाइन करके एक पॉलीमेरिक यूनिट का जनरेशन करें, that is known as copolymerization. Okay, so लेकिन ये तो मैंने कब बताया था तुम लोगों को, अभी जब मैं एडिशन पॉलीमर्स बता रहा था, लेकिन ये दोनों में होता है, ठीक है। अगर एडिशन पॉलीमर में दोनों सेम है तो दैट इज होमोपॉलीमर, दोनों अलग हैं तो क्या हुआ, कोपॉलीमर। उसी तरीके से कंडेंसेशन में भी अगर मोनोमेरिक यूनिट सिमिलर है तो होमोपॉलीमर हो जाएगा, डिफरेंट है तो क्या हो जाएगा, कोपॉलीमर हो जाएगा। तो कोपॉलीमर कैन बी, है ना, आइदर क्या एडिशन और क्या कंडेंसेशन पॉलीमर भी हो सकते हैं। तो कोपॉलीमराइजेशन क्या है, I already have told you. तो देखो यहाँ क्या हो रहा है, ये एक कंडेंसेशन कोपॉलीमर है, जैसे ये जो एग्जांपल दिया हुआ है, this is a condensation copolymer. अब ये हुआ कैसे होगा, है ना, कि यहाँ टेरिथैलिक एसिड है और ये एथिलीन ग्लाइकॉल है, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर बन गया। So let me try to explain you. देखो ये लिया, ये तुम्हारा टेरीथैलिक एसिड है, सी ओ ओ एच, और इधर क्या है, C O O H. I hope सबको स्क्रीन दिख रही होगी। और दूसरा तुमने क्या लिया हुआ है भाई, ग्लाइकॉल लिया हुआ है, C H two O H और C H two O H. तो याद करो एल्कोहल वाला चैप्टर, एल्डिहाइड वाला चैप्टर, कार्बोक्सिलिक वाला चैप्टर, एक रिएक्शन होती थी जिसको हम क्या बोलते थे, एस्टरीफिकेशन। एस्टरीफिकेशन में क्या होता था, जब एल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड्स मिलते हैं तो वो एस्टर बॉन्ड बनाते हैं, एस्टर का फॉर्मेशन करते हैं। सो वही चीज़ यहाँ भी होगी कि ये वाला जो टर्मिनल है ये इसके साथ क्या कर लेगा, यहाँ पर एस्टर फॉर्मेशन कर लेगा, और इधर ये इधर कहीं कर लेगा, ये इधर कर लेगा। तो रिपीटिंग यूनिट किससे जनरेट होगी, ये वाली जो फॉर्म होगी वो रिपीटिंग यूनिट होगी। इसी तरीके का ट्रेंड इधर फॉलो हो रहा होगा, इधर इसी तरीके का ट्रेंड इधर फॉलो हो रहा होगा। तो बना क्या, रिजल्ट क्या बना, देखो जब ये बनेगा तो इधर से हाइड्रोजन निकलेगा कहीं ना कहीं, सो इधर से ये सी डबल बॉन्ड ओ, नहीं ये पूरा ओ एच जाएगा ना, so this will be single single C, and ये हो गया तुम्हारा यहाँ पर ये, और इधर एस्टर फॉर्मेशन हो गया C H two C H two O N times. So ये आपका कंडेंसेशन पॉलीमर बन गया। क्या हुआ, वाटर मॉलिक्यूल का removal. It was very clear है ना। ये थोड़ा इधर से केवल और कौन जा रहा है, हाइड्रोजन जा रहा है, ठीक है, इधर से पूरा ओ एच जा रहा है। सो, ये टेरिलीन इस तरीके से बनता है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन को फॉलो करते हुए। सो आई होप ये सबको क्लियर होगा कि कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन का मैकेनिज्म किस तरीके से चलने वाला है। सो, वही जो पुराना पढ़े हुए हो यार उसी का एक समझ लो फॉर्मेट ही है, है ना। नेक्स्ट आओ कुछ एक, अभी तक तो हमने क्या देख लिया कि कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन क्या होता है, एडिशन पॉलीमराइजेशन क्या होता है। कुछ एक ऐसे पॉलीमर्स हैं हर एक कैटेगरी में जो आपके सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो हम बस उनको देख लेते हैं हम, क्योंकि अगर हम घुसने लगे कि all the addition polymers, so अथाह सागर है, इतना पढ़ने लगेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, एग्जाम नहीं निकलेगा अपना, ठीक है। So let us see some important addition polymers which is important for your examination. So सबसे पहली चीज क्या, पॉलीथीन, ठीक है। अब पॉलीथीन कैसे बनता है, ये पिछले कई एग्जाम्पल्स में मैंने आपको बता दिया कि इसका प्रिपरेशन कैसे होगा। It will be prepared by polymerization of क्या चीज, इथीन। इथीन का पॉलीमराइजेशन कराओगे so you will be getting this repeating unit, and इस रिपीटिंग यूनिट को ही हम क्या कहते हैं, पॉलीथीन कहते हैं, ठीक, पॉलीथीन या पॉलीथीन बोलो। अब देखो ये तो क्लियर है, ये समझ आ ही रहा होगा सबको कि कैसे कैसे हुआ होगा। एडिशन पॉलीमर बोल रहा हूं तो ऑब्वियसली ये कैसे होगा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू फॉर्म हो रहा होगा। अब देखो ये फर्दर पॉलीथीन को भी दो कैटेगरी में क्लासिफाई किया जाता है, हाई डेंसिटी पॉलीथीन और लो डेंसिटी पॉलीथीन। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो गया आपके लिए क्योंकि इस पे सवाल पूछे जाते हैं, इनके यूजेबिलिटी पे सवाल पूछे जाते हैं। तो देखो हाई डेंसिटी है तो ऑब्वियसली अभी कुछ देर पहले हमने डिस्कस किया था कि हाई डेंसिटी है तो स्ट्रक्चर कैसा होगा। सो ऑब्वियसली इसका स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, लीनियर होना चाहिए, यानी कि हाई डेंसिटी पॉलीमर्स में the arrangement of repeating units is in linear format. दूसरी चीज क्या, पॉलीथीन है, obviously this, this will be inert होगा, है ना, और इसको किसको बनाने में यूज किया जाता है, बकेट बनाने में, डस्टबिन बनाने में, ठीक है, जो थोड़ा सा अच्छा खासा जिनमें टेंसाइल स्ट्रेंथ वगैरह हो, जिनको आसानी से मोल्ड वगैरह ना किया जा सके। हाँ, इसके पॉलीमराइजेशन के लिए ये चीज़ याद रखना, देखो इसीलिए मैं पहला पॉइंट बाद में बता रहा हूँ कि इसके पॉलीमराइजेशन को आप किसके प्रेजेंस में कराते हो, जिगलर नाटा कैटलिस्ट के प्रेजेंस में कराते हो। किसके प्रेजेंस में कराते हो, जिगलर नाटा कैटलिस्ट। अब ये जिगलर नाटा कैटलिस्ट क्या होता है, टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड और ट्राई इथाइल एल्युमिनियम, ठीक है, इसका जो मिक्सचर होता है इसको हम जिगलर नाटा कैटालिस्ट बोलते हैं। तो जिगलर नाटा कैटालिस्ट के प्रेजेंस में लो प्रेशर पे इस टेम्परेचर में अगर आप इथीन के स्ट्रक्चर को पॉलीमराइजेशन कराते हो, so you will be getting what, you will be getting क्या चीज, हाई डेंसिटी पॉलीथीन। सिमिलरली अब आप लो डेंसिटी पॉलीथीन पे आते हैं। हमने अभी कुछ देर पहले बात की थी, क्या बात की थी कि लो डेंसिटी पॉलीथीन है तो इसका अरेंजमेंट कैसा होगा भैया, ब्रांच्ड होगा ना यार, तभी ना लो डेंसिटी हुआ, ब्रांच्ड होगा, obviously this will be again be chemically inert, है ना। लेकिन ये क्या होता है, ये फ्लेक्सिबल होता है उसके कंपैरिजन में, किसके कंपैरिजन में, हाई डेंसिटी पॉलीथीन के, क्योंकि वहाँ पैकिंग क्या थी, बहुत क्लोज थी, यहाँ पैकिंग क्या है, उतनी अच्छी नहीं है, इस वजह से ये क्या होता है, ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है and obviously it will be a poor conductor of electricity. That is why इसको किसमें यूज किया जाता है, जो आप स्क्वीज बोटल्स लेते हो, टॉयज लेते हो, ये सारा कुछ किससे बना हुआ है, लो डेंसिटी पॉलीथीन से बना हुआ है। और अब आते हैं पहले पॉइंट पे, मतलब कि दोनों चीजें मोनोमेरिक यूनिट सेम है दोनों में, तो फर्क कहाँ आ रहा है कि आप क्या रिएजेंट यूज करके इसको बना रहे हो। तो इसको पेरोक्साइड इनिशिएटर के प्रेजेंस में, है ना, हाई प्रेशर पे जब पॉलीमराइजेशन के लिए इंपोज किया जाता है तब इसका फॉर्मेशन होता है लो डेंसिटी पॉलीथीन का। अब ये एक आध बार पूछा गया है, इसमें यही पूछा गया था कि टॉयज बनाने में कौन से पॉलीमर्स का यूज़ होता है, किस तरीके के, आ, पॉलीथीन का यूज़ होता है, हाई डेंसिटी या लो डेंसिटी। तो the answer will be low density. Question और कैसे पूछा जा सकता है कि लो डेंसिटी में किस तरीके का अरेंजमेंट होता है, लीनियर होता है या ब्रांच्ड होता है। So I think everyone is very clear and you will be able to answer these questions very sim-, in a very simple manner. Okay, सो, हम क्या पढ़ रहे थे? सम इंपॉर्टेंट एडिशन पॉलीमर्स। तो पहला तो सबको क्लियर हो गया कि पॉलीथीन है। दूसरा देखो क्या है, टेफ्लॉन। टेफ्लॉन को कैसे प्रिपेयर किया जाता है पहले तो ये बात कर लेते हैं। लेकिन टेफ्लॉन सबके घर में होगा। टेफ्लॉन, टेफ्लॉन का मेन यूज, सबसे ज़्यादा यूज कहाँ पर होता है पता है ना? जो आप नॉन स्टिक पैन्स यूज करते हो, सो उसके नॉन स्टिक बिहेवियर के लिए कौन सा केमिकल रिस्पॉन्सिबल होता है, क्या चीज रिस्पॉन्सिबल है, उसमें कोटिंग होती है टेफ्लॉन की। So this Teflon coating is responsible for what? This coating of Teflon is responsible for their non stick behaviour. So देखो इसको बनाया कैसे गया, इस पे सवाल पूछा जाता है कि इसका मोनोमेरिक यूनिट क्या है। तो टेफ्लॉन का मोनोमेरिक यूनिट जो होता है, आप इथीन में से सारे हाइड्रोजन हटा के फ्लोरीन लगा दीजिए, तो यानी कि टेट्राफ्लोरोइथीन इसका क्या है, मोनोमर है। और जब इसको आप हाई प्रेशर पे कैटालिस्ट के प्रेजेंस में क्या करोगे, पॉलीमराइज करोगे, so you will be getting this type of, uh, polymeric arrangement, ठीक है। C F two single bond C F two, यही पूरे स्ट्रक्चर में फैला होगा, यही पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर बनेगा और इसी को हम क्या कहेंगे, टेफ्लॉन कहते हैं, ठीक है। और मैंने बता दिया कि इसको ज़्यादातर कहाँ यूज़ किया जाता है, नॉन स्टिक कोटिंग करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा और क्या क्या यूज़ है, ऑयल सील बनाने में, गैस्केट बनाने में, बहुत सारे और यूज़ है। मैंने बात की किसकी, जो आप कॉमनली यूज़ करते हो, जिससे आप सब लोग रिलेट कर सको ऑब्वियसली। और this is a polymer which is chemically inert and chemically inert as well as resistant to corrosion. तो जैसे आप देखते होंगे अगर बर्तन रखा हुआ है, ठीक है, लोहे की कढ़ाई रखी हुई है तो उसमें जंग लग जाएगा, लेकिन आपने अगर कोई, अ, टेफ्लॉन कोटिंग वाला या नॉन स्टिक बर्तन रखा हुआ है, उसको रख के चले आइए आप खुले में, उसमें रेजिस्टेंस, अ, रेजिस्टेंस बोल रहा हूँ, उसमें इसको क्या बोलते हैं, कोरोजन नहीं होगा, या होगा भी तो बहुत कम होगा जो आप ऑब्जर्व नहीं कर पाओगे। So this was second important addition polymer, that was क्या, Teflon. Now come to the next, PAN, ठीक है। अब PAN, PAN, PAN is, PAN stands for polyacrylic nitrile, ठीक है। पैन से मत समझ लेना कि वो कुकर वाला पैन या वो कुकर वाले पैन से रिलेटेड कौन है, रिलेटेड है तुम्हारा टेफ्लॉन, ठीक है। तो this PAN is something else. So PAN का मोनोमेरिक यूनिट क्या होता है, सबसे पहले तो ये देख लो, एक्राइलोनाइट्राइल होता है। एक्राइलोनाइट्राइल किस तरीके का, C H two double bond C H single bond C N. तो अब क्या होगा, जब इसको तुम पेरोक्साइड कैटालिस्ट के प्रेजेंस में पॉलीमराइजेशन करोगे तो ये होमोलिसिस होगी, और ये होमोलिसिस होगी तो एडिशन कहाँ होगा, कार्बन चेन में ही होगा, ये इंटैक्ट रहेगा, ये इंटैक्ट रहेगा तो अरेंजमेंट ऐसा सा बनता जाएगा, यहाँ आके जुड़ेगा अगला C H two C N, ठीक है, फिर इसके C H two C H C N, फिर इधर से जुड़ेगा, तो ये रिपीटिंग यूनिट ऐसी आएगी आपकी। So this, this unit is known as क्या, polyacrylonitrile. So I hope everyone is clear कि पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल क्या होता है। देखो इसमें सवाल जनरली इस तरीके से भी पूछे जाते हैं, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल का फॉर्मूला क्या होगा या पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल का मोनोमेरिक यूनिट क्या है। So I hope everyone is clear कि मोनोमेरिक यूनिट क्या है, किस तरीके का पॉलीमराइजेशन है, पॉलीमर का फॉर्मूला किस तरीके का होता है। Okay, now come to the next point which is also important कि इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है और इसका यूज क्या होता है। सो इट इज गिवन कि ये वूल का क्या है, सब्सटीट्यूट है, है ना। आप ऊन की जगह पे पैन का यूज कर सकते हो गर्मी के कपड़े बनाने के लिए, ठीक है। It is cheaper than natural wool and can be dyed in various colours, okay, and it is mainly used in making commercial fibres या फिर ऑरलॉन बनाने में इसको यूज किया जाता है। Okay, so everyone is clear up to what कि ये इंपॉर्टेंट एडिशन पॉलीमर्स में पैन का मतलब क्या होता है, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल क्या होता है। Now let's come to some important condensation polymers, ठीक है। वो तीन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। उसके अलावा भी अभी हम लोग जो और कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट एडिशन पॉलीमर्स हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। उसके पहले हम लोग देख लेते हैं कि जो इंपॉर्टेंट कंडेंसेशन पॉलीमर्स हैं हमारे लिए वो कौन-कौन से हैं। सो इन कंडेंसेशन पॉलीमर्स में, ठीक है, कंडेंसेशन पॉलीमर्स भी कई तरीके के होते हैं और ये इस बात पे निर्भर करता है कि जो दो जुड़ने वाले ग्रुप थे वो कौन से थे। जैसे मान लो दो चीज़ें जुड़ी, एमाइड फॉर्मेशन हो सकता है, दो चीज़ें जुड़ी, एस्टर फॉर्मेशन हो सकता है, इसी तरीके से और भी कई पॉसिबिलिटी होती हैं। तो सबसे पहला जो होता है कंडेंसेशन पॉलीमर में वो एक जनरल कैटेगरी है जिसको हम बोलते हैं क्या, पॉलीएमाइड्स, ठीक है, नाम से क्लियर है, पॉलीएमाइड्स मतलब कि कोई ऐसा पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर जिसमें बहुत सारे एमाइड लिंकेजेस हों, ठीक है। तो यानी कि इस तरीके के पॉलीमर में कैसी लिंकेज होगी, एमाइड लिंकेज होगी। अब जिसको नहीं पता है मैं बता दूं कि एमाइड लिंकेज का मतलब क्या होता है। एमाइड लिंकेज क्या होती है भाई, एमाइड लिंकेज का मतलब क्या होता है, देखो एमाइड लिंकेज का मतलब होता है कि जब कभी दो चीजों के मिलने से ऐसा कुछ बने, ये लिंकेज को हम क्या बोलते हैं, एमाइड लिंकेज बोलते हैं। अब एमाइड लिंकेज बनेगा कब, ठीक है, एमाइड लिंकेज बनने के लिए क्या जरूरी है, जब कार्बोक्सिलिक ग्रुप का इंटरेक्शन एमीन ग्रुप के साथ होता है। एमाइड लिंकेज कब बनती है, जब कार्बोक्सिलिक ग्रुप का इंटरेक्शन एमाइन ग्रुप के साथ होता है तभी एमाइड लिंकेज बनती है। तो यानी कि जो पॉलीएमाइड्स होंगे उसमें कहीं ना कहीं क्या होगा, एक मोनोमर में कार्बोक्सिलिक होगा और दूसरे मोनोमर में क्या होगा, NH2 ग्रुप होगा। ओके, जैसे कि सबसे पहला केस हम लोग ले लेते हैं नायलॉन सिक्स सिक्स। अभी ये हम इसको सिक्स सिक्स क्यों बोल रहे हैं, और भी नायलॉन्स होंगे जिसमें हम नायलॉन टू बोलेंगे, है ना, नायलॉन टू, नायलॉन सिक्स बोलेंगे। सो लेट अस सी कि इसके नेमिंग के पीछे का क्या रीजन होता है। उससे पहले हम देख लेते हैं कि इसको बनाया कैसे जाता है। देखो जो नायलॉन सिक्स सिक्स है इसको प्रिपेयर करने के लिए हम दो मोनोमेरिक यूनिट लेंगे। अब ये दो मोनोमेरिक यूनिट्स क्या होंगी? मैंने बताया कि दिस इज अ पॉलीएमाइड, है ना, इसमें एमाइड लिंकेजेस होंगी। एमाइड लिंकेज के लिए क्या-क्या जरूरी है? कार्बोक्सिलिक ग्रुप होना एक में और दूसरे में क्या होना, एमाइन, ठीक है। तो यहाँ हमारे जो मोनोमर्स हैं, एक मोनोमर है एडिपिक एसिड, ये क्या है? एडिपिक एसिड। एडिपिक एसिड से तुम्हें मिलेगा कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ओके। और हमारा जो दूसरा है दैट इज हेक्सा मिथाइलिन डायामीन। दोनों एंड्स पे क्या लगे हुए हैं? एन एच टू ग्रुप्स लगे हुए हैं। अब जब ये दोनों एक दूसरे की तरफ आएंगे तो देखो ना, एक में सी ओ ओ एच बॉन्ड है, ठीक है, और दूसरे में क्या है, एन एच टू ग्रुप है। तो होगा क्या, ये एन एच टू ग्रुप यहां अटैक करेगा, ठीक है, और फिर इसके बाद ये ओ एच इसके एक एच प्लस को पिक करेगा, ओ एच टू बनाएगा, रिमूवल ऑफ वाटर होगा और leading to the formation of what, leading to the formation of this amide linkage. तो यानी कि ये वाला ग्रुप इस वाले ग्रुप के साथ कंडेंस कर जाएगा, ये वाला ग्रुप किसी और एडीपिक एसिड के अदर एंड वाले सी ओ एच ग्रुप के साथ कंडेंस कर जाएगा, ये वाला सी ओ एच किसी और हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन के एन एच टू ग्रुप के साथ क्या कर जाएगा, कंडेंस कर जाएगा, और ये सीक्वेंस क्या रहेगा, चलता रहेगा, leading to the formation of this polymer that is nylon six six. अब इसको नायलॉन सिक्स सिक्स क्यों बोलते हैं? देखो, जो पॉलीएमाइड्स होते हैं उनको इन जनरल नायलॉन बोला जाता है, और नायलॉन के आगे ये नंबरिंग कर दी जाती है। ये नंबरिंग का बेसिस ये होता है कि यहाँ पर ये जो एमाइड लिंकेज था, एमाइड लिंकेज के इधर या एमाइड लिंकेज के इधर कितने कार्बन एटम्स हैं, एमाइड लिंकेज नहीं, ये एमाइड लिंकेज के एन के इस साइड और एन के इस साइड, राइट साइड और लेफ्ट साइड कितने कितने सी एच टू ग्रुप्स हैं या कार्बन ग्रुप्स हैं, वो इस बात को डिसाइड करेगा। तो देखो इधर अगर हम देखें, यहां पर सी, यहां पर इस एमाइड के एन एच के इस साइड में कितने कार्बन, छह कार्बन। इस एमाइड के एन एच के राइट साइड में कितने कार्बन, एक, चार, एक, पांच और एक छह। तो इसलिए इसका नाम क्या किया गया, नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स, ऐसे नाम दिया जाता है। नायलॉन सिक्स का मतलब क्या हुआ कि एक साइड में एक भी कार्बन नहीं होगा और एक साइड में क्या होगा, छह कार्बन होगा। नायलॉन टू सिक्स का मतलब क्या हुआ, एक साइड में दो होगा, अगले साइड में क्या होगा, छह होगा। So this is, uh, this is the basis of naming of nylons, ठीक है। ऐसे बनाया जाता है नायलॉन सिक्स सिक्स का प्रिपरेशन कैसे होता है आपको बता दिया, इनकी मोनोमेरिक यूनिट्स क्या है ये भी आपको पता चल गई, और पॉलीमेरिक यूनिट कैसी दिखती है ये भी पता चल गया। इस पे सवाल उसी तरीके से पूछा जाएगा कि नायलॉन सिक्स सिक्स किस तरीके का पॉलीमर है, कंडेंसेशन पॉलीमर है, उसमें भी क्या है, पॉलीएमाइड है, इसकी मोनोमेरिक यूनिट्स क्या हैं दिख रही हैं आपको, इसका पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर कैसे बनता है ये। सो, यहाँ तक सभी लोग क्लियर होंगे। अब इसकी हम अगर प्रॉपर्टीज की बात करें, इन जनरल सारे नायलॉन की टेंसाइल स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी होती है। सो, इसकी भी क्या होगी, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होगी, ठीक है। क्लोज पैकिंग होगी, क्लोज पैकिंग होगी क्योंकि यहाँ आप देख रहे हो अच्छा खासा हाइड्रोजन बॉन्डिंग वगैरह का चांस है, मतलब पैकिंग अच्छी हो सकती है। सो, ये क्या होगा, क्रिस्टलाइन नेचर होगा क्लोज पैकिंग की वजह से, और इसको टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज किया जाता है ब्रशेज, शीट्स, ये सब चीज़ें बनाने के लिए। ये फाइबर लाइक स्ट्रक्चर भी होता है। Okay, so this is what nylon six six is. यहाँ तक सब लोग क्लियर होंगे। अब देखो एक और पॉलीएमाइड की बात कर लेते हैं जो कि हम, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। This is nylon six. अब नायलॉन सिक्स कैसे बनता है, नाम से क्लियर है कि इसमें जो एमाइड लिंकेज है या एमाइड लिंकेज का जो एनएच है उसके एन के एक साइड में केवल और केवल छह कार्बन है, अगली साइड में कोई कार्बन नहीं है। तो देखो ये कैसे बनता है, कैप्रोलैक्टम से बनता है। अब कैप्रोलैक्टम क्या होता है, जो साइक्लिक एमाइड्स होते हैं ये कैप्रोलैक्टम है, ठीक है। तो इस कैप्रोलैक्टम में जब आप वाटर डालते हो, टेम्परेचर बढ़ाते हो, तो इसकी हाइड्रोलिसिस हो जाती है, ये बॉन्ड टूट जाता है, और ये बॉन्ड टूटेगा तो ये जो और टूटे हुए बॉन्ड्स हैं उनके साथ क्या कर जाएगा, जुड़ता जाता है, जुड़ता जाता है, ठीक है। से, से ये टूट गया, अब ये ओपन हो जाएगा, अब ओपन हो जाएगा तो दूसरा वाला सी डबल बॉन्ड ओ है, ठीक है, ये वहां से जुड़ेगा। फिर ये वाला कहां से जुड़ेगा, ये जो दूसरा वाला एनएच है उसके साथ जुड़ेगा। सो एनएच और सीए जुड़ेंगे तो क्या बन रहा है, एमाइड लिंकेज बन रही है, और इस तरीके का पैटर्न फॉलो हो जा रहा है। रिपीटिंग यूनिट यहां क्या रही, केवल और केवल ये रही रिपीटिंग यूनिट। और इस रिपीटिंग यूनिट में आप देख सकते हो कि इस नाइट्रोजन के एक साइड में ही केवल कार्बन आ रहे हैं, और कितने आ रहे हैं, एक दो तीन चार पांच छह। So this will be the representation of polymeric unit of nylon six. और आप देख सकते हैं इसको नायलॉन सिक्स क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि एन के एक साइड में छह ही है। So this is how nylon six is prepared. Prepared by what? Prepared from क्या चीज, मोनोमेरिक यूनिट क्या है, कैप्रोलैक्टम है। ओके, कंडीशन क्या दी जा रही है, high temperature and in presence of water. अब इसकी प्रॉपर्टी क्या है, have strong intermolecular force. Obviously nylon है तो इंटरमोलिकुलर फोर्स स्ट्रांग रहेगा ही। दूसरी चीज, टेंसाइल स्ट्रेंथ भी अच्छी रहेगी, और fabric, rope, thread like structure होता है तो और ज़्यादा टेंसाइल स्ट्रेंथ का अगर चाहिए होता है तो ये सारी चीज़ें नायलॉन्स यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। जैसे फाइबर्स, नेचुरल फाइबर्स भी होते हैं, लेकिन अगर नेचुरल फाइबर्स का बात करो तो नेचुरल फाइबर्स की टेंसाइल स्ट्रेंथ उतनी अच्छी नहीं होगी जितनी आपकी ये सिंथेटिक जो फाइबर्स होंगे उनकी होगी। तो बेसिकली ये एक तरीके से देखा जाए तो सिंथेटिक फाइबर्स बनाने में यूज़ किया जा रहा है या सिंथेटिक फाइबर्स के फॉर्म में यूज़ किया जाता है नायलॉन्स को। ओके, सो नायलॉन सिक्स सिक्स क्या था, नायलॉन सिक्स क्या है, कैसे बनता है, मोनोमेरिक यूनिट्स क्या होती है, clear. Now come to the next category of condensation polymers. जैसे मैंने बताया कि अगर कार्बोक्सिलिक ग्रुप का कंडेंसेशन NH2 group के साथ हो, leading to the formation of amide linkage, multiple amide linkage in the given polymer, polyamide हो गया। उसी तरीके से पॉलीएस्टर होता है, मतलब बहुत सारे एस्टर लिंकेज होंगे। अब एस्टर लिंकेज क्या होता है? एस्टर लिंकेज सबको पता है ना, दिस इज एस्टर लिंकेज, ठीक है। इधर से कोई आर ग्रुप जुड़ गया, इधर से कोई आर ग्रुप जुड़ गया, तो ये एस्टर लिंकेज हुआ कि नहीं हुआ? This is ester linkage, okay. और ये कब बनता है? एस्टर, एस्टर का फॉर्मेशन कब होता है? एस्टरिफिकेशन कार्बोक्सिलिक एसिड में पढ़ा है हम लोगों ने कि when carboxylic acids are allowed to react with what, react with alcohol, they will lead to the formation of क्या? एस्टर्स। सो यानी कि पॉलीएस्टर्स वो कैटेगरी ऑफ कंडेंसेशन पॉलीमर्स हैं जिनमें मोनोमेरिक यूनिट्स क्या होती हैं, मोनोमेरिक यूनिट्स में एक क्या हो, कार्बोक्सिलिक फैमिली का हो, दूसरा क्या हो, एल्कोहल फैमिली का हो। और when they condense together, condense together का मतलब क्या, कंबाइन करके वाटर निकाल देंगे तो क्या बनेगा, एस्टर लिंकेज बनेगा। और ये मल्टीपल इस तरीके के एस्टर लिंकेज बनते जाएं, सो जो पॉलीमेरिक यूनिट I that will be known as a polyester. अब देखो पॉलीएस्टर्स क्या होते हैं, पॉलीएस्टर बहुत सारे हैं, ठीक है। हमको पढ़ना क्या है, कुछ एक पढ़ने हैं, लेट अस सी। सबसे पहला क्या पढ़ना है हमको, हमको पढ़ना है किसके बारे में, डेक्रॉन, या इसी को हम टेरिलीन भी कहते हैं, ठीक है। अब ये डेक्रॉन या टेरिलीन है क्या? जब आप इथिलीन ग्लाइकॉल को टेरीथैलिक एसिड के साथ हीट करते हो हाई टेम्परेचर पे, in the presence of this catalyst, Dacron is formed, ठीक है। अभी कुछ देर पहले मैंने शायद बताया भी था कि टेरीथैलिक एसिड होता क्या है, this is the structure of terephthalic acid, ठीक है, and this is the structure of ethylene glycol, ठीक है, C H two O H, C H two O H. अब जब इनका कंडेंसेशन कराओगे तो कंडेंसेशन में बताए थे ना, इनके मिलने से क्या बनेगा, वाटर मॉलिक्यूल का रिमूवल होगा। ये वाला किसी और टेरीथैलिक यूनिट के साथ क्या करेगा, कंडेंस करेगा, और ये बहुत सारे क्या बन जाएंगे आपके, इस तरीके का स्ट्रक्चर। शायद पीछे मैंने बताया था, पीछे कहाँ पे हम लोग डिस्कस किए थे, वी हैड डिस्कस्ड, यहाँ पे देखो मैंने बात की थी ना कि ये टेरिथैलिक एसिड ये रहा और ये रहा तुम्हारा एथिलीन ग्लाइकॉल, और ये जो बना यही क्या है, डेक्रॉन है, टेरिलीन है। तो आई होप वहाँ समझ आ गया था। So we will not waste our time. So that is how this polyester, मतलब Dacron is prepared by using these two monomers as their repeating units. अब इनका देखो यूज क्या क्या होता है। ये क्रीज रेजिस्टेंट होते हैं, ठीक है, blended with cotton wool fibres, जैसे जो कॉटन का कपड़ा होता था, ठीक है, उसमें बहुत देखो तो तुम, अ, क्रीज पड़ जाती है, तो इसको अगर तुम मिला दोगे, ये एंटी क्रीज है, तो उसका सबसे पहले बात तो मेंटेनेंस ईजी हो जाएगा, ठीक है, उसकी लाइफ बढ़ जाएगी। सो, ये क्या लिखा हुआ है, it is blended with cotton and wool fibre to increase the strength, ठीक है। और डेक्रॉन का यूज सेफ्टी हेलमेट्स बनाने के लिए भी किया जाता है। सो यूजेस वगैरह भी आप याद रखिएगा क्योंकि इस पे भी सवाल पूछे जाते हैं। So I hope everyone is clear up to this point कि डेक्रॉन क्या होता है। डेक्रॉन इज अ पॉलीएस्टर जिसकी ये ये प्रॉपर्टी होती है, ये ये मोनोमर होता है। Now we will be discussing about a new type of polymers, that is resins. So resins क्या होते हैं? रेजिन्स भी एक तरीके का कंडेंसेशन पॉलीमर है, लेकिन ये पॉलीएस्टर और पॉलीएमाइड से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। और इन जनरल आप देखेंगे तो, uh, मोस्ट ऑफ द रेजिन्स जो आपको देखने को मिलेंगी वो एक तरीके की थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होती हैं, मतलब उनमें क्रॉस लिंकिंग होती है। सो, आइए देखते हैं जो रेजिन्स के बारे में हमें पढ़ना है। सबसे इंपॉर्टेंट आपको पढ़ना है फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन के बारे में। इसी को हम क्या और बोलते हैं, बैकेलाइट बोलते हैं, ठीक है। ये बनता कैसे है? फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड मतलब आपका इस एक मटेरियल क्या होता है, फिनॉल होता है, और दूसरा क्या होता है, फॉर्मल्डिहाइड होता है। सो देखो फॉर्मल्डिहाइड अगर तुमने लिया, दिस इज फॉर्मल्डिहाइड, और ये क्या है, फिनॉल है। हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ी हुई है, तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हमको क्या याद है कि ये वाली पोजीशन पे, ये वाली पोजीशन पे इलेक्ट्रॉन रिचनेस ज़्यादा हो जाती है, और ये अगर देखा जाए तो ये एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है, तो ये यहाँ से अटैक करके ली, ये एक ये कंपाउंड भी बना सकता है, ये कंपाउंड भी बना सकता है, ये कंपाउंड भी बना सकता है। There are possibility of formation of these. अब ये H plus O H minus दोनों के प्रेजेंस पे हो सकता है, और यहाँ भी H plus या ओ एच माइनस आप लिख सकते हैं, ठीक है, ये चेंज कर लीजिएगा। ओके, सो ये तीनों बन सकते हैं, लेकिन हमारे पॉलीमर के फॉर्मेशन में इसका रोल सबसे ज़्यादा है। सबसे पहले स्टेप में तो ये एक यूनिट बना। अब ये जो यूनिट होता है ये इसका पॉलीमराइजेशन होके एक चेन बनती है लीनियर। देखिए आप, ये यहाँ से कंडेंस हुआ होगा, फिर दूसरे के साथ कंडेंसे, कंडेंसेशन हुआ होगा, इसी तरीके से कंडेंसेशन चलते चलते ये एक लीनियर स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है, और इस लीनियर स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं नोवोलैक।
ठीक है। आप नोवोलैक को ये भी कह सकते हैं कि ये फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन का इंटरमीडिएट है, या ये कह सकते हैं कि बैकेलाइट के फॉर्मेशन के दौरान ये एक तरीके का इंटरमीडिएट है। सो, इसको हम क्या बोलेंगे? नोवोलैक बोलेंगे। नोवोलैक कैसे बना है? फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड के रिएक्शन से बना है, लीनियर चेन के फॉर्मेशन से बना है। ओके, अब फर्दर अगर आप इस नोवोलैक को भी हीट कर देंगे, सो नोवोलैक को जब हीट कर दोगे तो देखो क्या होगा, ये नोवोलैक दिख रहा है, यहां पर इसी तरीके का नोवोलैक का स्ट्रक्चर और होगा। वो नोवोलैक का जो स्ट्रक्चर होगा वो यहां से कंबाइन कर जाएगा, इस पोजीशन से कंबाइन कर जाएगा और एक पूरी बढ़िया क्रॉस लिंक चेन बन जाएगी, जैसे कि तुम यहां देख सकते हो कि यहां से फॉर्मेशन हुआ, यहां से फॉर्मेशन हुआ, यहां से फॉर्मेशन हुआ और ये पूरी चेन बनती जा रही है। अच्छी खासी क्रॉस लिंकिंग हो गई है। तो ये जो बना इसी को हम बोलते हैं बैकेलाइट, ठीक है। सो आप देख सकते हैं बैकेलाइट में क्रॉस लिंकिंग कैसे हो रही है। कैसे बना बैकेलाइट? बैकेलाइट बनाने के लिए फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड लेना पड़ा, उनका रिएक्शन कराया। पहले स्टेप में क्या बना? नोवोलैक बना, और नोवोलैक को फर्दर गर्म किया गया तो क्रॉस लिंकिंग ही, और क्रॉस लिंकिंग से किस चीज का फॉर्मेशन हुआ? क्रॉस लिंकिंग से फॉर्मेशन हुआ बैकेलाइट का। So you can see here. अब बैकेलाइट की अगर हम बात करें प्रॉपर्टीज की, तो बैकेलाइट के बारे में आप लोग जानते हो कि ये क्या है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है। ओके, आप लोग जानते हो इसको कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, है ना। कॉम्स बनाने में यूज़ किया जाता है, जो बटन्स वगैरह होती हैं, स्विचेस वगैरह होती हैं, उनको बनाने में यूज़ किया जाता है, यूटेंसिल्स के हैंडल बनाने में यूज़ किया जाता है। ये रेगुलरली आप अपने घरों में देखते होंगे। साथ ही साथ जो नोवोलैक बना था, बीच में जो नोवोलैक एक बना हुआ था, नोवोलैक भी एक यूजफुल कंपोनेंट होता है। अगर मान लो हमने फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड लिया और नोवोलैक तक बना के उसको गर्म ना करें तो बैकेलाइट नहीं बनेगा। वो जो नोवोलैक बना that can be used in paints, है ना, उसको पेंट इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। तो यहाँ लिखा हुआ है novolac is used in paints. तो आप ये सारे फैक्ट्स याद रखिएगा, इस पे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। Now let's come to the next resin, ठीक है। जैसे आपने अभी देखा फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन, वैसे ही एक और रेजिन है जिसको हम कहते हैं क्या, मिलामीन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन। अब मिलामीन क्या होता है? दिस स्ट्रक्चर इज मिलामीन, इसको हम मिलामीन कहते हैं, ठीक है। और मिलामीन को तुमने किसके प्रेजेंस में ले लिया है? फॉर्मल्डिहाइड के प्रेजेंस में ले लिया है। सो, जैसे तुमने देखा था फिनॉल में ऑर्थो या पैरा पोजीशन से अटैक होके बन जाता था, यहाँ भी अगेन हमारे पास जो फॉर्मल्डिहाइड है उसमें कार्बन सेंटर क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, तो वहाँ पे ये NH2 का अटैक हो जाएगा, NH2 का अटैक हो जाएगा। सो ये इस तरीके का रेजिन इंटरमीडिएट बनेगा। This resin intermediate will be formed. और ये रेजिन इंटरमीडिएट फर्दर जब पॉलीमराइज होगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये NHCH2 है और OH का कंडेंसेशन किसके साथ हो जाएगा, दूसरे वाले इंटरमीडिएट के NH2 ग्रुप के साथ हो जाएगा, वाटर निकल जाएगा और इस तरीके का एक पॉलीमर के स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। इसी स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, मिलामीन पॉलीमर कहते हैं। अब इसका प्रॉपर्टीज क्या है, ये क्रिस्टलाइन होता है और इसको अनब्रेकेबल क्रॉकरी वगैरह बनाने में यूज किया जाता है। So this is about melamine formaldehyde resin. याद क्या क्या रखना है तुमको कि स्टार्टिंग मटेरियल क्या होता है, ठीक है, एक स्ट्रक्चर क्या होता है रिपीटिंग यूनिट का, एक क्या बोलते हैं उसको, रिपीटिंग यूनिट का इंपेरिकल फॉर्मूला कैसा है, इंपेरिकल रिप्रेजेंटेशन कैसा है और इनके यूजेस क्या हैं। इतना याद रखोगे एग्जाम में एक भी सवाल तुम्हारा पॉलीमर से छूटेगा नहीं। कम टू द नेक्स्ट, अब हमने कवर कर लिया सारा का सारा क्या जो आपके ये एडिशन पॉलीमर्स थे और कंडेंसेशन पॉलीमर्स थे। अब हम पॉलीमर्स की एक नई कैटेगरी में चलते हैं जिसको बोलते हैं क्या, रबर। रबर आप सभी लोगों ने यूज़ किया होगा, है ना। रबर से हम क्या करते हैं, कुछ भी चीज़ बांधना हो उसमें तो ऑब्जर्व क्या कर पाते हैं आप कि उसको खींचते हैं हम, है ना, फिर वो वापस आ जाता है। मतलब ये किस तरीके की प्रॉपर्टी है, ठीक है, इलास्टिक प्रॉपर्टी इसको बोलते हैं, ठीक है। सो रबर की खास बात क्या है कि रबर के पास क्या होती है, इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है। और ये किस तरीके के पॉलीमर की कैटेगरी में रखा जाएगा, इलास्टोमेरिक पॉलीमर की कैटेगरी में रखा जाएगा, क्योंकि जितने भी रबर स्ट्रक्चर आप देखेंगे उनके बीच में कौन सा फोर्स काम कर रहा होता है, हमने क्या बताया था इलास्टोमर्स में किस तरीके का फोर्स काम कर रहा होता है, van der Waals force of attraction काम कर रहा होता है। अब रबर फर्दर दो तरीके के होते हैं, एक नेचुरल रबर होता है और दूसरा क्या होता है, सिंथेटिक रबर होता है। इनके बारे में आइए डिस्कशन करते हैं। तो हमारा जो सबसे पहला केस होगा that will be the case of natural rubber. Natural rubber है तो ऑब्वियसली इसको आप तो नहीं बनाएंगे, आप कहाँ से ले आएंगे इसको, किसी नेचुरल सोर्स से ऑब्टेन करेंगे, ठीक है। तो इसको रबर ट्री से पाया जाता है, ठीक है, लेटेक्स के फॉर्म में पाया जाता है, फिर उसको कुछ एक फिजिकल ट्रीटमेंट के थ्रू कन्वर्ट किया जाता है यूजेबल रबर में, ठीक है। सो ये नेचुरल रबर हो गया, ओके। अब नेचुरल रबर की अगर हम केमिकल केमिकल स्ट्रक्चर की बात करें, मोनोमर की बात करें, पॉलीमेरिक यूनिट की बात करें, तो वो क्या होता है देखो। सो नेचुरल रबर का जो भी मोनोमेरिक यूनिट होता है वो होता है ये, this is the monomeric unit of natural rubber. One second, this is C H two double bond C, C H three single bond C H double bond C H two, this is the monomer, ठीक है। अब इसका नाम आपसे पूछा जाए तो नाम तो बता लोगे ना, वन कॉमा टू है ना, तो टू मिथाइल और one comma three di, one comma three di butene या but two, but diene, okay. So ये जब पॉलीमराइज होता है तो अब ये पॉलीमराइज होगा तो देखो कहाँ कहाँ से लिंकिंग हो सकती है, ये वाला इधर ट्रांसफर हो जाएगा और ये किसी और से जुड़ जाएगा, तो मतलब these two double bonds will get converted into what, they will get converted into single bond, और ये बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा रेजोनेंस की वजह से, ठीक। तो हम क्या बोलते हैं, लीनियर पॉलीमर ऑफ आइसोप्रीन, ये जो ओरिजिनल स्ट्रक्चर था that is known as isoprene, और इसका जो नाम होगा वो क्या होगा, पॉलीआइसोप्रीन। तो यानी कि नेचुरल रबर क्या है, पॉलीआइसोप्रीन है। अब पॉलीआइसोप्रीन में भी देखो, ये जो पॉलीआइसोप्रीन है ये सिस भी हो सकता था, ट्रांस भी हो सकता था, मतलब यहाँ से जो चीज जुड़ी हुई है सेम साइड में भी जुड़ सकती है, अपोजिट साइड में भी जुड़ सकती है। तो नेचुरल रबर में क्या होता है, सिस पॉलीआइसोप्रीन होता है। ये याद रखिएगा कि natural rubber is cis polymer, cis polyisoprene या फिर, अ, ट्रांस पॉलीआइसोप्रीन, तो इट इज सिस पॉलीआइसोप्रीन। और ऑब्वियसली मैंने आपको बताया कि ये इलास्टोमर है, तो इसके बीच में किस तरीके का, अ, इंट्रैक्शन होगा, वीक वॉन्डरवाल फोर्सेस काम कर रहे होंगे। सो यू कैन सी कि नेचुरल रबर कहाँ से पाया जाता है, उसका मोनोमर क्या होता है और पॉलीमर को क्या बोलते हैं और उसका स्ट्रक्चर किस तरीके का दिखता है। So I hope everyone is clear कि व्हाट ए नेचुरल रबर इज। अब देखो नेचुरल रबर की यूजेबिलिटी की अगर हम बात करें सो उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ उतनी अच्छी नहीं होती है, ठीक है, उसका लाइफ उतना ज़्यादा नहीं होता है, तो हम उसको लॉन्ग टर्म में कैसे यूज करेंगे। सो, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को इन्हांस करने के लिए एक केमिकल ट्रीटमेंट किया जाता है नेचुरल रबर का, जिसको हम बोलते हैं वल्कनाइजेशन। ठीक है, वल्कनाइजेशन नेचुरल रबर का भी किया जा सकता है, सिंथेटिक रबर का भी किया जा सकता है। अब वेब वल्कनाइजेशन का मतलब क्या होता है, देखो नेचुरल रबर है तो सपोज करो ऐसा कुछ है, ये उसका पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर जा रहा है। पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर ऐसा जाने की वजह से वहां पे क्या है, वीक वंडरवाल फोर्सेस हैं, ठीक है, जो उसको कमजोर बना रहे हैं। ठीक, अगर मैं इसमें कहीं क्रॉस लिंकिंग कर दूं, अगर पॉसिबिलिटी हो क्या क्रॉस लिंकिंग करने की, क्रॉस लिंकिंग हो जाए तो क्रॉस लिंकिंग से क्या होती है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ इंक्रीज कर जाती है। ठीक है, अभी हमने देखा था। तो जब कभी आप किसी रबर को, ठीक है, रॉ रबर को सल्फर के साथ हीट करते हैं तो सल्फर क्या करता है, उस रॉ रबर के डिफरेंट पॉलीमेरिक यूनिट्स के बीच में क्रॉस लिंकिंग क्रिएट कर देता है, और इसी फिनोमिना को क्या कहा जाता है, this phenomena is known as vulcanization of rubber. तो हम क्या कहेंगे, पॉइंट वाइज क्या कहेंगे कि heating of a mixture of raw rubber with sulphur and appropriate additive to improve the physical property is known as vulcanization. So अगर आपसे डेफिनेशन पूछा जाता है, सो यू आर क्लियर कि व्हाट वल्कनाइजेशन इज। अब देखो, on vulcanization sulphur forms cross links at the reactive sites. तो अभी मैंने आपको बताया कि क्या कर रहा है सल्फर वल्कनाइजेशन में, सल्फर दो यूनिट्स के बीच में क्रॉस लिंकिंग क्रिएट कर रहा है, तो क्रॉस लिंकिंग क्रिएट करेगा तो उससे क्या होगी, स्टिफनेस बढ़ जाएगी। ठीक है, और ये तो एक जनरल इंफॉर्मेशन है कि क्या सल्फर का परसेंटेज कितना होता है, तो ये 5% मिक्स किया जाता है क्रॉस लिंकिंग के लिए। ओके, तो ये था कि वल्कनाइजेशन ऑफ रबर क्या होता है। अब आइए हम देखते हैं कि सिंथेटिक रबर किसे कहा जाता है। जैसा कि नेचुरल रबर के बारे में आपने देखा कि वो क्या है, ऑब्वियसली सिंथेटिक रबर है तो ये रबर जैसी ही प्रॉपर्टी शो करेगा, but this will be prepared in laboratory, ये हम लोग मैन मेड होगा। ओके, तो सिंथेटिक रबर क्या होता है इसके बारे में आइए देखिए। यहाँ लिखा हुआ है कि synthetic rubber is any vulcanizable rubber, है ना, such as a polymer that can be stretch to its double original strength. ठीक है, तो जो ये सिंथेटिक रबर होता है इसको आप इसकी ओरिजिनल लेंथ का डबल तक क्या कर सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं ऑब्वियसली। तो इसका मतलब इसकी जो मैकेनिकल प्रॉपर्टी है वो बढ़ चुकी है। Synthetic rubbers are either homopolymers और कोपॉलीमर्स। ये पता है सबको होमोपॉलीमर क्या होता है, कोपॉलीमर होता है किस चीज का, 1,3 ब्यूटाडाइन का या फिर इसके किसी डेरिवेटिव का। डेरिवेटिव का मतलब तो आई होप सबको क्लियर होगा। 1,3 ब्यूटाडाइन क्या होता है, ये देखो 1,3 butadiene, this is 1,3 butadiene, okay, this is 1,3 butadiene. अब इसमें कोई भी तुम क्या ले लो, एक हाइड्रोजन हटा के कुछ लगा दो तो that will be the derivative of 1,3 butadiene. तो जो सिंथेटिक रबर होगा वो या तो इसका या फिर इसके किसी डेरिवेटिव का होमोपॉलीमर या कोपॉलीमर होगा। जैसे कि सिंथेटिक रबर का सबसे पहला एग्जांपल है क्या, नियोप्रीन। ठीक है, अब ये नियोप्रीन कैसे बनता है, तो देखो नियोप्रीन का जो मोनोमर है, ये मोनोमर है आपका क्या, क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन कैसे बना, यहां वाला हाइड्रोजन हटा के आपने क्या कर दिया, क्लोरीन लगा दिया, सो दिस इज क्लोरोप्रीन। और क्लोरोप्रीन का पॉलीमराइजेशन करा दो तो आपका क्या बन जाएगा, ये स्ट्रक्चर बन जाएगा, और इसी को हम क्या बोलते हैं, नियोप्रीन कहते हैं। So this is a synthetic rubber. अब इसके बारे में खास बात क्या, आपने इसको लेबोरेटरी में बनाया है, है ना, ये मिनरल्स और वेजिटेबल ऑयल्स से प्रभावित नहीं होगा, ठीक है। और इसको ज़्यादातर क्या बनाने में यूज़ किया जाता है, गैस्केट बनाने में, होसेस बनाने में, या फिर जो कन्वेयर बेल्ट्स पे लगा होता है पट्टा, जो कन्वेयर बेल्ट्स होती हैं वो मेनली किसकी बनी हुई होती हैं, नियोप्रीन की बनी हुई होती हैं। तो I hope everyone is clear कि सिंथेटिक रबर में नियोप्रीन क्या होता है, कैसे बनता है, इसका मोनोमर क्या होता है और पॉलीमेरिक यूनिट को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है और what are they its uses. Now come to the next synthetic rubber. Next synthetic rubber है हमारा क्या, ब्यूना एन। ब्यूना एन, देखो ब्यूना एन कैसे बनेगा, अभी मैंने क्या बोला कि जितने भी सिंथेटिक रबर हैं वो किसके पॉलीमर हैं, या तो 1,3 ब्यूटाडाइन के या उनके डेरिवेटिव के, है ना। अब देखो तो ये क्या है, दिस इज, है ना, एक पार्ट तो ये हो गया वन थ्री ब्यूटाडाइन हो गया। अब इसको पॉलीमराइज कराया जा रहा है किसके साथ, एक्राइलोनाइट्राइल के साथ। सो एक्राइलोनाइट्राइल और वन थ्री ब्यूटाडाइन जब कोपॉलीमराइज होते हैं, सो उनके कोपॉलीमराइजेशन से जो स्ट्रक्चर बनता है वो स्ट्रक्चर क्या होता है, उस स्ट्रक्चर को कहा जाता है buna N. So you can see that what is the formula या what is the representation of polymeric unit of buna N. अब ये बनता कैसे है, इसको in the presence of peroxide catalyst बनाया जा रहा है। तो यानी कि यहाँ पे किस तरीके का मैकेनिज्म हुआ होगा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म को फॉलो करते हुए बनाया गया है। और ये किस तरीके का पॉलीमर है, it is an example of addition polymer. Okay, so I hope everyone is clear कि व्हाट ब्यूना एन और उसकी मोनोमेरिक यूनिट्स क्या है, पॉलीमेरिक यूनिट्स को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। इसकी प्रॉपर्टी एंड यूजेस देख लेते हैं। इसकी प्रॉपर्टीज की अगर बात करो, सो ये क्या होता है, ये भी ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट या पेट्रोल के लिए क्या होता है, रेजिस्टेंट होता है। और इसको टैंक लाइनिंग या ऑयल सील वगैरह बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ऑब्वियसली जब उनसे प्रभावित नहीं हो रहा है तो इसको सील बनाने के लिए यूज़ किया जा सकता है ताकि उनको प्रिवेंट किया जा सके। So this is, this was all about Buna N. So I hope everyone is clear up to this point कि what neoprene and what Buna N are. अब देखो, अभी तक हमने जितने भी पॉलीमर्स के बारे में पढ़ा, तो पॉलीमर्स का सारा कुछ तो है, चलो यूज़ है कि हमारे लिए बहुत अच्छे से यूज़ कर पा रहे हैं हम उसकी वजह से, ठीक है, पॉलीमर की वजह से चीज़ों की लाइफ बढ़ जा रही है। जैसे तुम अगर शर्ट की बात करो तो कॉटन की शर्ट उतना नहीं चलेगी जितना टेरिकॉट की शर्ट चल जाएगी। हाँ, बहुत सारे इसके प्रोज हैं, लेकिन पॉलीमर्स के साथ एक सबसे बड़ा जो इशू है वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। और वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड इशू क्या है कि ये जनरली ज-, जल्दी डिग्रेड नहीं होते, डिग्रेड होने में इनको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा, ठीक है, जिस वजह से तमाम तरीके के पोल्यूशन, तमाम तरीके की गंदगी फैलती है। अब सपोज करो पॉलीथीन है, पॉलीथीन कहीं फंस गई किसी नाले वगैरह में जाके, तो that can create an issue, ठीक है, पड़ा हुआ है, उस, उसको जला रहे हैं अगर कोई, है ना, तो उससे निकलने वाली गैस नुकसान कर रही है। तो मतलब अगर वो डिग्रेड हो जाता तो हमारे लिए यूजफुल भी होता और एनवायरमेंटल इशू भी नहीं होता। यानी कि नॉर्मल जो पॉलीमर्स हम यूज कर रहे हैं they have multiple environmental issues. तो इनकी काट खोजने के लिए, ठीक है, ऑब्वियसली इनकी कमी को दूर करने के लिए साइंटिस्ट अप्रोच किए कि क्या बनाने के लिए कि हम ऐसा कोई पॉलीमर बनाएँ जो पॉलीमर बनाने से इन्वायरमेंट पे नुकसान ना हो। तो वो पॉलीमर क्या कहे जाते हैं, उन पॉलीमर को बनाया गया और ये पॉलीमर होते हैं बायोडिग्रेडेबल। मतलब कि आपने इनको एक बार यूज़ किया, फिर यूज़ करके अगर फेंक दिया तो बैक्टीरिया के एक्शन से ये धीरे धीरे क्या हो जाएँगे, डिग्रेड कर जाएँगे और किसी तरीके का कोई इशू क्रिएट नहीं करेंगे। सो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर क्या है? Biodegradable polymers can undergo bacterial degradation in the environment and one of the most important classes of biodegradable is aliphatic polyesters. So अब ये क्या बता रहा है कि जनरली जो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होंगे वो क्या होंगे, एक तरीके के पॉलीएस्टर होंगे। तो पॉलीएस्टर का मतलब क्या, उनको बनाने के लिए क्या यूज किया गया होगा, अल्कोहल ग्रुप यूज किया गया होगा, और क्या यूज किया गया होगा, कार्बोक्सिलिक ग्रुप यूज किया होगा। लेकिन खाली और खाली पॉलीएस्टर नहीं होता, ठीक है। तो आओ देखते हैं इस, इसके एक आध एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। सी, सबसे पहला एग्जाम्पल देखो, होते तो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स कई हैं, लेकिन आपके सिलेबस में केवल दो हैं। एक तो ये पी एच बी वी है और एक नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स है। सो let us सी, अब ये जो पी एच बी वी है इसका पूरा नाम क्या होता है, poly beta hydroxy butyrate co beta hydroxy valerate. Okay, ये इसका पूरा नाम है। आप पी एच बी वी याद रखिए, that is more than enough. Okay, साथ ही साथ आपको हर एक पॉलीमर का क्या याद रखना, मोनोमर याद रखना है। इतना बस काम कर लोगे तो इस चैप्टर से सवाल हो जाएंगे। देखो तो ये किससे किससे मिलकर बना हुआ है, it is obtained by copolymerization of, एक कंपोनेंट इसका क्या है, three hydroxy pentanoic acid, three hydroxy pentanoic acid ये रहा, और दूसरा कंपोनेंट क्या है, थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड ये रहा। अब इसमें होता क्या है, देखो पी एच बी वी में आपका जो ये वाला कंपोनेंट है, ठीक है, ये वाला कंपोनेंट, ये वाला कंपोनेंट का जो OH ग्रुप है, ठीक है, ये OH ग्रुप इसके COH ग्रुप के साथ क्या कर जाएगा, कंडेंस कर जाएगा, और इसका O ग्रुप इसके COH ग्रुप के साथ कंडेंस कर जाएगा, and they will lead to the formation of this kind of polymeric structure. तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो पी एच बी वी होता है, पी एच बी वी में आपकी मोनोमेरिक यूनिट्स क्या हैं और इसका जो पॉलीमेरिक यूनिट बना वो किस तरीके से दिखाया जाता है। ओके, अब जैसा कि हमने अभी शुरुआत में ही पढ़ा कि क्या खासियत होती है बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स की, तो वही खास बात इसकी भी होगी कि they can be decompose by the action of bacteria. Okay, so ये था पी एच बी वी। बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इतना ही आपको करके आना है एग्जामिनेशन में, एग्जाम में इससे बाहर नहीं पूछेगा, डोंट वरी। ओके, ये है हमारा nylon two nylon six. Nylon two nylon six भी एक बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होता है। अब आप इसके नाम से देख सकते हैं कि ये नायलॉन है, तो नायलॉन है तो ऑब्वियसली इसमें क्या होगी, एमाइड लिंकेजेस होंगी। लेट अस सी, ठीक है, इसके मोनोमेरिक यूनिट्स क्या क्या होते हैं, इसके मोनोमेरिक यूनिट होते हैं एमिनो कैप्रोइक एसिड और glycine. So you can see this is amino caproic acid, यहां पर H2 नहीं, ये NH2 होगा। ओके, सो आप देख सकते हैं एमिनो कैप्रोइक एसिड का फॉर्मूला क्या है, N H two C H two five times and C O H. और ग्लाइसिन सभी लोग जानते हैं कि ग्लाइसिन का फॉर्मूला क्या होता है, N H two C H two C O H, सबसे छोटी एमिनो एसिड होती है ये। ओके, तो जब इनका आप कंडेंसेशन कराओगे तो देखो ना, कंडेंसेशन कराओगे तुम्हारे पास एन एच टू ग्रुप है, सी ओ एच ग्रुप भी है, तो इससे क्या होगा, एमाइड लिंकेज का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। So you will be getting a polyamide. So अब ये बताओ इस पॉलीएमाइड का जो स्ट्रक्चर आएगा उस पॉलीएमाइड स्ट्रक्चर में तुम एन के इधर कितने कार्बन देख पा रहे हो, दो, और एन के इधर कितने कार्बन देख पा रहे हो, पाँच एक छः। सो इसका नाम क्या हो जाएगा, पॉलीएमाइड है तो it will be in the category of nylon. और नाइलॉन का नेमिंग का मैंने बताया था तुमको कि तुम एन एच जो किसका एन एच, एमाइड लिंकेज का जो एन एच होता है उसके राइट और लेफ्ट साइड में क्या देखते हो, नंबर ऑफ कार्बन एटम्स देखते हो और उस हिसाब से नेमिंग डिसाइड करते हो। सो इट विल बी क्या चीज, nylon two and nylon, nylon two nylon six इसका नाम होगा, एंड नहीं लगेगा बीच में, ठीक है। अब ये जो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स हैं they are very important for your examination, पूछ देता है और वो पूछता भी बहुत डायरेक्ट। मैंने बोला ना कि इस चैप्टर से जो भी चीजें पूछी जाएंगी they will be very direct, है ना। मोनोमर क्या है, कौन सा बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है, है ना, किस इसका जो पॉलीमेरिक यूनिट है उसका रिप्रेजेंटेशन क्या है, इस तरीके से करके पूछ देता है, ठीक। बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चंस रहेंगे। अभी मैं ये चैप्टर खत्म जब होगा थ्योरी पार्ट इसका, सो कुछ एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको करा के दिखा दूंगा ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि कैसे सवाल पूछे जाते हैं, सर जो पढ़ा रहे हैं, ये रिवीजन करा रहे हैं, ये कुछ फायदेमंद है या नहीं है। ओके, सो आपने देखा कि नायलॉन टू और नायलॉन सिक्स क्या है और उनके मोनोमेरिक यूनिट्स का फॉर्मूला क्या होता है और पॉलीमेरिक यूनिट का फॉर्मूला क्या होता है और ये किस तरीके का एग्जाम्पल है, ये किस तरीके का पॉलीमर कहा जाएगा। This will be in the category of condensation polymer. Okay, अब देखो हमने मोस्ट ऑफ द केसेस खत्म कर लिए। अब मैंने यहां पर एक चार्ट बनाया है और इस चार्ट में आपके एग्जाम के लिए जो जो इंपॉर्टेंट पॉलीमर्स हैं उनका नाम, उनको मोनोमेरिक यूनिट्स, उनके यूजेस के बारे में लिखा गया है। तो देख लेते हैं एक बार, ये काइंड ऑफ रिवीजन ही हो जाएगा। जैसे अगर हम पॉलीमर की बात करें पॉलीप्रोपीन की, तो इसका तो नाम से क्लियर है, जैसे पॉलीथीन के नाम से क्लियर हो जाता है कि इसका मोनोमर क्या हो जाएगा, इसका मोनोमर इथीन होगा। तो पॉलीप्रोपीन है तो obviously its monomer will be propene. अब प्रोपीन तुम देखते हो, प्रोपीन क्या होता है यार, C H two double bond C H single bond C H three, तो यानी कि यहीं पे इसी के आसपास अटैक होगा और यहीं से अटैचमेंट शुरू होना शुरू होगा और पॉलीमेरिक यूनिट जनरेट होगी। तो पॉलीमेरिक यूनिट का अल्टीमेट फॉर्मूला क्या होना चाहिए, the formula of polymeric unit या representation of polymeric unit will be in this way. अब इसके यूजेस की बात करें तो ये टॉयज बनाने में यूज होता है, रोप्स बनाने में यूज होता है, पाइप्स, फाइबर्स एटसेट्रा, ये सारे यूजेस हैं किसके, पॉलीप्रोपीन के। So we are done with polypropene. ये वो पॉलीमर्स हैं जो इंडस्ट्रियली इंपॉर्टेंट है, कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट है। ओके, पॉलीस्टाइरीन दूसरा, तो इसका मोनोमर क्या होता है, स्टाइरीन होता है। अब जिसको नहीं पता है स्टाइरीन जान लो कि what is styrene. So styrene क्या होगा, C H two double bond C H single bond C six H five, यानी कि ये फिनाइल रिंग, इसको हम बोलते हैं स्टाइरीन।
ठीक है। सो स्टायरीन, उसका फिर से उसी तरीके से पॉलीमराइजेशन करा लो, एडिशन पॉलीमराइजेशन करा लो अबाउट द डबल बॉन्ड, तो ये क्या हो जाएगा, पॉलीस्टायरीन हो जाएगा। अब इसका यूज़ क्या है, रैपिंग मटेरियल बनाने में, टॉयज बनाने में, insulator, radio and television cabinets वगैरह बनाने में यूज़ किया जाता है। किसका, पॉलीस्टायरीन का। पीवीसी पाइप्स, पाइप्स वगैरह बनाने में यूज़ किया जाता है, ये तो बहुत बार सुने होंगे। सो पीवीसी का मोनोमर क्या है, विनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है, विनाइल ग्रुप क्या होता है, C H two double bond C H, और इसी से सी एल लगा दो तो this will be vinyl chloride. जैसे पिछले दो तुमने पढ़े, ठीक है, उसी तरीके से इसको भी देख लो। सो विनाइल क्लोराइड का पॉलीमराइजेशन करा दोगे पीवीसी बन जाएगा। और ये किस लिए यूज होता है, रेनकोट्स बनाने में, vinyl flooring, handbag, water pipes बनाने में पीवीसी का यूज किया जाता है। यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन, अभी हम लोगों ने पढ़ा था यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन के बारे में, ठीक है। यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन से क्या क्या बन सकता है, है ना, अनब्रेकेबल कप्स, लैमिनेटेड शीट्स, ये सारा कुछ बनाने में यूज होता है यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन का। Okay, now come to the next point, glyptal. Glyptal देखिएगा, ये अभी अभी तक इसका नाम आपने सुना नहीं। तो ग्लिप्टल क्या होता है, एथिलीन ग्लाइकॉल और थैलिक एसिड के मोनोमर्स यूनिट को पॉलीमराइज करा के कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, ग्लिप्टल कहते हैं। और इसका ये यूज है पेंट और लैक्वर्स बनाने में यूज किया जाता है। अब देखो, जिसको नहीं पता है एथिलीन ग्लाइकॉल देख लो, एथिलीन ग्लाइकॉल ये होता है C H two C H two और ओ एच ओ एच जुड़ा होता है। थैलिक एसिड क्या होता है, this is phthalic acid, C O H C O H, this is phthalic acid. Okay, और बैकेलाइट अभी पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है। बैकेलाइट क्या होता है, फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन होता है। और किस तरीके से बनता है, तुमने देखा था नोवोलैक बनता है, फिर हीट कर देते हैं, फिर फर्दर उसका क्या होता है, पॉलीमराइजेशन होता है, तब जाके बैकेलाइट बनता है। और बैकेलाइट का स्ट्रक्चर क्या था, बैकेलाइट का स्ट्रक्चर बड़ा सा था, इसलिए मैंने यहाँ जगह छोड़ी हुई थी ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। याद आया, ओ एच ओ एच, और ये बीच में जो ये ये पॉइंट है जैसे सी एच टू, इधर से भी सी एच टू, इधर से भी सी एच टू, फिर इधर से एक सी एच टू और जुड़ेगा, इधर से भी सी एच टू, और वापस से वही चीज़ रिपीट हो जाएगी, ओ एच और इधर से ये ओ एच, यहाँ से ये, ठीक है, ऐसे सारा कुछ लंबा सा एक यूनिट बनेगा, ठीक है। ऑलरेडी हम बैकेलाइट को डिस्कस कर चुके हैं, तो ये बैकेलाइट इस तरीके से फॉर्म होता है। Okay, so this was the example of some important क्या, some important commercially useful polymers, कि उनका नाम क्या होता है, उनके यूजेस क्या होते हैं, उनकी मोनोमेरिक यूनिट्स क्या होती हैं और उनकी पॉलीमेरिक यूनिट को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है। सो, इतने तक तो सब लोग क्लियर हैं।
लेट्स अब हम लोग डिस्कस करते हैं, चलो कुछ एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अब हमसे देखो जितनी भी चीज़ें हमने पढ़ी अभी, तो सारा प्रीवियस ईयर तो मैं यहाँ नहीं करा सकता, बट हम कुछ एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहाँ डिस्कस कर सकते हैं। जैसे कि ये देखो, which of the following is a natural polymer, ठीक है, which of the following is a natural polymer. तो अभी हमने आ, क्या पढ़ा था, नेचुरल पॉलीमर्स आ, क्या होते हैं, जो नेचुरल सोर्सेज से प्राप्त होते हैं। और फॉर्मूला देख के कुछ याद आ रहा है, अभी हमने नेचुरल रबर भी पढ़ा था, ठीक है। तो नेचुरल रबर में मैंने तुमको क्या बताया था कि ये एक तो ब्यूटाडाइन होता है, लेकिन ब्यूटाडाइन मैंने जोड़ दिया था एक बात पे कि ट्रांस नहीं होता है। ब्यूटाडाइन का जब पॉलीमराइजेशन होगा तो वो सिस फॉर्म में नहीं होगा, किस फॉर्म में होगा, अरे ट्रांस फॉर्म में नहीं होगा, किस फॉर्म में होगा, सिस फॉर्म में होगा। सो, यहाँ पहला ही आप देख सकते हैं, जो पहला ऑप्शन है वही किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, नेचुरल रबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यही हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कि it was asked in NEET 2020। समझ रहे हो ना, जैसा मैंने शुरू में बोला कि ये चैप्टर पढ़ डालो और एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड एनसीईआरटी क्वेश्चन आता है, कुछ भी ताम झाम ज़्यादा नहीं लगाता। देखो कितना इजी क्वेश्चन था, आराम से तुमको जो भी इसको नंबर अलॉटेड होगा वो नंबर तुमको मिल जाएगा। देखो दूसरा क्वेश्चन भी कुछ ज़्यादा तामझाम इसमें भी नहीं होगा। ये ये सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं। देखो कह रहा है रिगार्डिंग क्रॉस लिंक्ड और network polymers which of the following statement is incorrect. अब देखो ये सब थोड़ा सा ध्यान दिया करो एग्जाम में, कब स्टेटमेंट वाले जब क्वेश्चन आ रहे हैं तो कब करेक्ट पूछा हुआ है, कब इनकरेक्ट पूछा हुआ है, इसी में गच्चा खा जाते हो तुम लोग, है ना। पता चला करेक्ट खोज के कि सर इसमें तो चार ऑप्शन सही दिया हुआ है, चारों सही दिया हुआ है, तीनों सही दिया हुआ है, कोई भी मार्क कर दें आंसर तो मिल, मार्क्स तो मिल ही जाएंगे, है ना। तो ध्यान दो कि ये इनकरेक्ट पूछा है। अब हमने क्या पढ़ा था क्रॉस लिंक पॉलीमर्स के बारे में, याद करो हमने क्या पढ़ा था कि उसमें जो चेन होती हैं उनमें क्रॉस लिंकिंग होती है। क्रॉस लिंकिंग किसके थ्रू होती है, कोवेलेंट बॉन्ड्स के थ्रू होती है। कब वो बनते हैं, जब डाई या ट्राई फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं, है ना। और उनमें एग्जाम्पल क्या होता है, बैकेलाइट पढ़ा था हमने, मेलामीन पढ़ा था। तो आओ सारे ऑप्शन एक बार पढ़ डालते हैं, खुद ही ये आंसर बता देगा तुम्हें। देखो पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ है, they contain covalent bonds between various linear polymer chains. बिल्कुल सही है कि क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर में क्या होता है, ये चेन होती हैं, वेरियस चेन्स होती हैं, ठीक है, इनके बीच में क्रॉस लिंकिंग होती है कोवेलेंट बॉन्ड्स के थ्रू, है ना, रैंडमली कहीं से भी, है ना, इनके बीच क्रॉस लिंकिंग होती है। तो यानी कि the first statement is correct. अब देखो अगला क्या बोल रहा है कि they are formed from bi and tri functional monomers. बिल्कुल सही यार, यही ऐसा ही कुछ हमने पढ़ा था कि ये बाई या ट्राई फंक्शनल मोनोमर्स होंगे तभी क्रॉस लिंकिंग वाले पॉलीमर का फॉर्मेशन हो पाएगा, मतलब ये जो आपके क्रॉस लिंक पॉलीमर्स है तभी फॉर्म होंगे।
Bakelite and melamine they are example of क्या, they are example of cross link polymers, बिल्कुल सही दिया हुआ है। They contain strong covalent bonds in their polymer chain. अब ये कह रहा है कि ये जो पॉलीमर चेन इनकी ये वाली है, ये वाली, इनमें ही आपस में स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्डिंग होती है। तो नहीं, ये करेक्ट नहीं है, ये करेक्ट नहीं है, ये तीनों पॉइंट करेक्ट हैं, ये वाला करेक्ट नहीं है, ऐसा तो हमने कुछ नहीं पढ़ा था। सो देख रहे हैं आप कि आपने अगर ढंग से ये वाला पढ़ा रहा था तो ये क्वेश्चन कितने देर में हो जाता, जितना टाइम इस क्वेश्चन को पढ़ने में लगा उतने देर में इसका आंसर हो गया। नो कैलकुलेशन, कुछ दिमाग में है ना हाई ऑर्डर थिंकिंग नहीं करना, सीधा सीधा सवाल है और नीट 2018 में पूछा गया है। So I hope everyone is clear कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी ऑप्शन होगा, because that is incorrect statement. Let's come to the next question. अब देखो कि which of the following structures represent neoprene polymer. मैंने नियोप्रीन में क्या बताया था तुम लोगों को कि ये सिंथेटिक रबर होता है। सिंथेटिक रबर किससे बनता है? सिंथेटिक रबर का एक, एक सीधी सी बात क्या बोली गई कि वन थ्री ब्यूटाडाइन का या तो एक मोनोमर वन थ्री ब्यूटाडाइन होगा या उसके क्या होंगे, डेरिवेटिव्स होंगे, ठीक है। तो वन थ्री ब्यूटाडाइन का डेरिवेटिव मुझे और कोई तो नहीं दिख रहा है, ये दिख रहा है क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन के ही पॉलीमराइजेशन से तो क्या बनता था, नियोप्रीन पॉलीमर बनता था ना। सो सीधा सीधा आंसर है इसका क्या, option A. I hope everyone is clear. देखो कितना स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं। अगला question, caprolactam is used for the manufacture of. Caprolactam याद है ना, वो जो एक रिंग थी सेवन मेंबर्ड, उस सेवन मेंबर्ड रिंग में ही क्या था, सी ओ एन एच बॉन्ड था, वो टूट के क्या हुआ, एक लीनियर ऐसी, ये वाला याद है ना, देखो ये, ये था कैप्रोलैक्टम, सी ओ एन एच, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये कैप्रोलैक्टम था। तो कैप्रोलैक्टम के टूटने से क्या बना था याद करो, सी डबल बॉन्ड ओ, फिर ये सी एच टू है ना, कितने टाइम्स है, एक दो तीन चार पाँच, five times and N H, और ये क्या हो गया था, पॉलीमराइज हो गया था, ये बना था, ये है कैप्रोलैक्टम। याद आ रहा है कुछ, किस चीज में बताया था मैंने ये, नायलॉन्स में। तो ये देखो ना, नायलॉन सिक्स हुआ कि नहीं, एन एच के एक साइड में क्या है, छह कार्बन है, तो ये क्या हो जाएगा, किसको बनाने के लिए यूज हुआ, this is nylon six. Okay, so the correct answer is option D. और ये भी देखो ए आई पी एम टी 2015 में पूछा गया है, समझ रहे हो ना, इसी में caprolactam is use for the manufacture of, ये पूछ लिया तो अगली बार जब इसका मन करेगा तो क्या पूछेगा, नायलॉन सिक्स का मोनोमर क्या होता है, तो नायलॉन सिक्स का मोनोमर क्या होता है, कैप्रोलैक्टम होता है, आप आसानी से कर ले जाओगे।
आओ अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। द बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर इज, एकदम ताज़ा ताज़ा अभी मैंने पढ़ाया तुम लोगों को, और बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर में भी ज़्यादा घुसना नहीं है, आपको केवल दो चीज़ें पता होनी चाहिए बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर में एज पर योर सिलेबस, और वो क्या क्या हैं। एक तो है क्या पी एच बी वी, और दूसरा क्या था नायलॉन टू नायलॉन सिक्स। बस इतना ही इनके बारे में ही याद रखना, बहुत ज़्यादा इनकी मोनोमेरिक यूनिट्स याद रख लो और इनकी जो रिपीटिंग यूनिट्स हैं उनका स्ट्रक्चर एक बार याद रख लो। बहुत कठिन क्वेश्चन पूछेगा तब वो पूछेगा, ठीक है। अभी देखो सीधा सीधा नीट 2019, मतलब बहुत ज़्यादा दिन भी नहीं हुए हैं, है ना। और क्या बोल रहा है, द बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर इज, भैया ब्यूना एन तो नहीं है, नायलॉन सिक्स सिक्स भी नहीं है, नायलॉन टू नायलॉन सिक्स, दो ही चीज़ याद रखनी थी और एक आपको दिख गई तो तुरंत मार्क कर दिया। कितना टाइम लगा, हार्डली फाइव टू टेन सेकेंड्स, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगा। सो, देख रहे हैं आपकी पॉलीमर कितना आपके लिए एग्जाम में प्रोडक्टिव हो सकता है, कितना ज़्यादा आपको नंबर देके जा सकता है ये। तो प्लीज़ इस चैप्टर को अच्छे से करिएगा। तो ये तो मैंने आपको ऐसे ही पाँच छः क्वेश्चंस करा दिए ताकि आपको आइडिया रहे कि किस तरीके से पढ़ना है, और जितना भी रिवीजन आपको कराया गया that was very well streamlined with along according to your examination. Okay, so I hope आप सभी लोगों का ये रिवीजन सेशन अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ अगर आपने थ्योरी रिवाइज कर ली है सो गो, और जितने क्वेश्चन आप मैक्सिमम इस चैप्टर के कर सकते हो वो क्वेश्चंस कर डालो, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस, ठीक है। और हार्डली पचास क्वेश्चन करने में भी तुमको आधे घंटे से ज़्यादा नहीं लगेगा पॉलीमर्स के। सो प्लीज़ गो और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करो ताकि हम एग्जाम में क्या कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें, अच्छी रैंक ला सकें। So hope for the best, best of luck for your examinations. Bye bye.